Chapter one, shock, six figure job सच में है। Translator, Raj studio creator, Raj studio अनुवाद 2014, मुंबई सिटी, इंडिया। जून में धधकती धूप ज़मीन को गर्म कर रही थी, मानो वो डामर की सड़कों से पानी के हर आखिरी बिट को वाष्पित करने की कोशिश कर रही हो। राहुल ने कारों के हॉर्न की आवाज़ सुनी और बिज़ी लोगों को सड़कों पर भागते हुए देखा। वो टेलीकॉम बिज़नेस हॉल के सामने खड़ा हो गया क्योंकि वो सीधे सड़कों पर नज़र गड़ाए हुए है। हालाँकि ठंडी हवा कभी कभी उसकी पीठ पर उड़ती है, लेकिन उसकी मोटी कॉस्ट्यूम ने उसे एयर कंडीशनिंग की लग्जूरियस का अनुभव करने से रोक दिया। कोई पूछ सकता है, वो यहाँ क्यों था? बेशक, यह एग्जिस्टेंस के लिए था। ठीक है, स्पष्ट करते हैं। टेलीकॉम बिज़नेस हॉल ने गर्मियों की छुट्टियों में प्रमोशन करने के लिए वीवो फोन्स के साथ साझेदारी की है। डॉल कॉस्ट्यूम में दरवाजे के बाहर खड़े होने के लिए वर्कर्स को सिक्सटी रुपीज का पेमेंट किया जाता है। यात्रियों को वितरित करने के लिए उनका सैलरी लगभग दोगुना था और उल्लेख करने के लिए नहीं, उन्हें लोगों से अपनी आई घुमाने से पीड़ित नहीं होना पड़ा। इसके जरा से ज़्यादा, क्योंकि बाहर का टेम्परेचर तीस डिग्री से अधिक है, उसे दस रुपए का बोनस मिलेगा। ये कुल सत्तर रुपए तक जोड़ा गया। राहुल के सैलरी के बारे में सुनने के बाद उसने जॉब एक्सेप्ट करने में भी संकोच नहीं किया। तार्किक रूप से इसका एनालाइज करते हुए, अगर उन्होंने एवरेज पांच घंटे काम किया तो यह एक दिन में तीन सौ पचास रुपये है। अगर वो महीने में तीस दिन काम करता है तो वह दस हजार पांच सौ रुपये तक जुड़ जाएगा। किसने सोचा होगा कि टेलीकॉम बिजनेस हॉल के एंट्री गेट पर सिक्स डिजिट वाली जॉब सच में स्थित थी। बेशक राहुल जानता था कि अमीर और पावर्ड अभिजीत भी हर दिन एड्स करने का जोखिम नहीं उठा सकता है, वीवो जैसी कंपनी तो बिल्कुल भी नहीं। हालांकि भले ही उसने केवल एक सप्ताह के लिए काम किया हो, फिर भी वो दो हजार छह सौ रुपये कमाएगा। जिस तरह राहुल इतना ऊब गया था कि उसने एक छत्र के पेड़ पर पत्तियों की संख्या गिनना शुरू कर दिया। एक मोटा और काली चमड़ी वाला आदमी जो अपने चेहरे से पसीना पोंछ रहा है उसकी ओर चल पड़ा। मोटे आदमी का नाम रोहन है और राहुल की तरह उसने भी मुंबई हाई स्कूल में मैथमेटिक्स में पढ़ाई की। हालांकि रोहन दो साल की है, वो अपने तीसरे ईयर में था और कुछ ही महीनों में अपने चौथे ईयर में जाने वाला है। वो इन अंशकालिक कामकाजी स्टूडेंट के मैनेजर थे। यह वही थे जिन्होंने राहुल को इस डॉल कॉस्ट्यूम पहनने के काम से परिचित कराया है। राहुल, क्या तुम ठीक हो? कैसा रहेगा अगर हम आपकी जगह किसी को ढूंढ लें? आप टेलीकॉम बिजनेस हॉल में थोड़ा आराम कर सकते हैं, रोहन ने कहा। उनका बॉडी इतनी भयानक गर्मी के लिए नहीं बना है, उसका पूरा बॉडी भी गया था जैसे किसी ने अभी अभी उसे पानी से बाहर निकाला हो। भले ही वो सच में आराम करना चाहता है, राहुल ने अपना सिर हिलाया और कहा, मैं ठीक हूं, मैं अभी भी थोड़ा आराम कर सकता हूं। मैंने कहा, तुम सच में ठीक हो या नहीं? आप यहाँ पूरी दोपहर से खड़े हैं, रोहन ने अपने चेहरे पर चिंतित एक्सप्रेशन के साथ कहा। वो सच में डरा हुआ था कि उस आदमी को हीट स्ट्रोक होने वाला है।
मैं ठीक हूँ, ईमानदारी से। आपको मेरे बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है, राहुल ने कहा। जैसे ही उसने दृढ़ता से अपना सिर हिलाया, उसने जोड़ा, मैं एक घंटे में समाप्त करूंगा। मैं यहाँ पहले से ही इतने लंबे टाइम से हूँ, मैं एक घंटा और कर सकता हूँ। क्या आप सहमत नहीं हैं?
रोहन ने राहुल को देखा और झिझकते हुए कहा, ठीक है, मैं तुम्हारी चिंता नहीं करूंगा। हाँ, जाओ और अपना सामान करो। रोहन ने देखा कि राहुल कितना दृढ़ है, इसलिए वो कायम नहीं रहा। दरअसल रोहन खुद को भाग्य एड महसूस कर रहे हैं। फाइनली किसी ऐसे व्यक्ति को ढूंढना मुश्किल था जो इस गर्म मौसम में काम करने को तैयार हो। बहुत सारे अंशकालिक कर्मचारी थे, लेकिन अधिकांश राहुल जितने मेहनती नहीं थे। अन्य है, इसका परिणाम यह हो सकता था कि रोहन को स्वयं डॉल कॉस्ट्यूम पहननी पड़े। मोटे आदमी के चले जाने के बाद राहुल पीछे मुड़ा और टेलीकॉम बिजनेस हॉल के बाहर छाते के पेड़ को घूरता रहा।
अचानक, राहुल को लगा कि उसके सामने का सीन कुछ अजीब सा लग रहा है। सड़क पर लोग क्यों आबराबर की ओर उड़ रहे हैं? उसके पैर कमज़ोर हो गए और उसका पूरा बॉडी ज़मीन पर गिर गया। उसके पास कितनी बची हुई चेतना है, उसने टेलीकॉम बिज़नेस हॉल से आने वाले कदमों की आवाज़ और चिल्लाने की आवाज़ सुनी। सामने के दरवाजे पर शुभंकर में हीट स्ट्रोक हो रहा है। जल्दी करो, उसका हेलमेट उतारो और उसके लिए पानी लाओ।
एफ़ सी के मी, राहुल, कृपया मुझे बताएँ कि आप ठीक हैं।
कोई प्रतिक्रिया नहीं अच्छा नहीं, जल्दी करो, इसे हॉस्पिटल भेजो। मेरी कार का प्रयोग करें। प्रकाश की अंतिम किरण उनकी दृष्टि से ओझल हो गई और अनंत अंधेरा लेकर आई। राहुल मुंबई हाई स्कूल में मैथमेटिक्स में प्रथम ईयर का स्टूडेंट था और वो कुछ महीनों में अपने दूसरी ईयर में जाने वाला है। शुरुआत में उन्होंने सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के लिए अप्लाई किया है, लेकिन वो जरूरतों से कुछ पॉइंट कम थे। अंत में उन्हें समझौता करना पड़ा और अलोकप्रिय मैथमेटिक्स डिपार्टमेंट में चले गए। कभी कभी राहुल मदद नहीं कर सकता था, लेकिन खुद से पूछता है, चार साल तक इस भयानक मेजर का स्टडी करने का क्या मतलब था? ऐसा लग रहा था जैसे कोई जवाब नहीं है। मैथमेटिक्स की बड़ी कंपनियों के लिए दो मानक डायरेक्शन थे, या तो आगे के अकादमिक स्टडी, बाहरी या स्नातक स्टडी में जा रहे थे, या किसी अन्य प्रमुख में स्विच कर रहे थे। सच में कोई भी हाई स्कूल में काम कर सकता है, लेकिन एक स्नातक स्टूडेंट के रूप में उसे शिक्षकों के साथ बहुत करीब रहना होगा। हालाँकि अगर कोई काम पर रहता है तो वह केवल विविध कार्य ही करेगा। इसके बजाय रुकना और मास्टर डिग्री करना बेहतर होगा। हालाँकि राहुल के लिए मास्टर डिग्री करना यथार्थवादी नहीं है। राहुल का परिवार जियांगलिंग में स्थित है, भले ही नाम मुंबई के बराबर लग रहा है, वे हज़ारों मील दूर थे। उनके मध्यवर्गीय डैड जियांगलिंग में एक धातु कारखाने में काम करते थे। उनकी बीमार मां घर पर रिटायर थी और स्वास्थ्य पर काफ़ी पैसा खर्च किया है। उनका पूरा परिवार उनके डैड की कमाई पर निर्भर है। हाई स्कूल में उनकी एक छोटी सिस्टर भी थी और जब वो हाई स्कूल जाती थी तो यह महँगा होने वाला है। उसके डैड का इरादा राहुल को पैसे की चिंता नहीं करने देना है। इसके बजाय वह चाहता था कि राहुल अपनी पढ़ाई कंटिन्यू रखे और डॉक्टर की डिग्री हासिल करे। हालाँकि राहुल स्पष्ट रूप से जानता था कि यह संभव नहीं है। ये देखते हुए कि उन्होंने पहले ही सोसाइटी में आधा पैर जमा लिया है, उन्हें अन्य अधिक यथार्थवादी मुद्दों पर विचार करना है। अधिक विशिष्ट होने के लिए उन्हें अपनी धन संबंधी प्रॉब्लम पर विचार करना है।
वह अपने परिवार के लिए बोझ या अपनी छोटी सिस्टर के भविष्य के लिए एक बोझ नहीं बनना चाहता है, इसलिए जब से उन्होंने हाई स्कूल में प्रवेश किया, वे आर्थिक रूप से स्वतंत्र होना चाहते थे। जबकि अन्य लोग क्लबों में गाते हुए या पुस्तकालय में हार्ड स्टडी करते हुए अपनी युवावस्था का जश्न मना रहे थे, वह उड़नतश्तरियों को सौंप रहा है, राउटर स्थापित कर रहा है और भोजन वितरित कर रहा है।
कभी कभी वो स्वयं से पूछे बिना नहीं रह पाता था कि हाई स्कूल लाइफ का उद्देश्य क्या है। वो जो काम कर रहा है उसमें किसी ऐसे स्किल की जरूरत नहीं थी जिसे एक हाई स्कूल का स्टूडेंट भी कर सकता है। एक हाई स्कूल का स्टूडेंट इसे और भी बेहतर कर सकता है। कम से कम वातानुकूलित कमरे के बाहर कुछ घंटे खड़े रहने से उन्हें लू नहीं लगेगी। फिर भी मैथमेटिक्स प्रमुख के करियर के प्रश्न की तरह इस प्रश्न का कोई उत्तर नहीं है। इसी दौरान वो गिर पड़े। जब उसकी चेतना अंत में लौटी तो राहुल स्तब्ध रह गया जब उसने चारों ओर व्हाइट परिवेश को देखा।
इस जगह क्या है? किसी ने जवाब नहीं दिया। उनकी याददाश्त किसी तरह की धूमिल स्टेटस में होने के साथ उन्होंने याद किया कि टेलीकॉम बिज़नेस हॉल में उन्हें हीट स्ट्रोक हुआ था और कुछ दयालु व्यक्ति उन्हें हॉस्पिटल भेजने से पहले एक कार में ले गए थे। हालाँकि वह जगह बिल्कुल भी हॉस्पिटल नहीं लग रही है, यह सच लाइफ जैसा भी नहीं लग रहा है।
जिस तरह राहुल इस स्टेटस के बारे में चिंतित महसूस कर रहा है, उसके सामने अचानक एक अर्ध पारदर्शी स्क्रीन उभरी। वह इतना डर कि वह पीछे की ओर उछला।
हाईटेक सिस्टम, क्या बकवास है? राहुल चौंक गया क्योंकि उसने काले ग्रंथों को देखा जो धीरे धीरे अर्ध पारदर्शी स्क्रीन पर उभरा। उसने तुरंत उत्साह महसूस किया। क्या ये हो सकता है? मुझे पौराणिक प्रणाली द्वारा चुना गया था? उन्होंने इसी बारे में ऑनलाइन उपन्यास पढ़े थे। एक घूंट के साथ राहुल ने पूछा, सिस्टम, तुम क्या कर सकते हो? हालाँकि उनके प्रश्न का उत्तर देने वाली कोई रहस्यमयी आवाज़ नहीं है, पारदर्शी होलोग्राफिक स्क्रीन पर शब्द दिखाई देने लगे। उच्च टेक्नोलॉजी प्रणाली, ये प्रणाली यूजकर्ता के शिक्षा लेवल के लेवल में सुधार के लिए समर्पित है। जहाँ तक सिस्टम के रहस्यों की बात है, कृपया उन्हें स्वयं एक्सप्लोर करें। सिस्टम के कार्यों के लिए यूजकर्ता को विस्तृत निर्देश दिए जाएँगे। सिस्टम का मुख्य इंटरफेस इस प्रकार है। कोर साइंस, टेक्नोलॉजी ट्री का तना थ्योरी पर फोकस करता है। एक लेवल टेन की सीमा है। अनुभव पॉइंट केवल मिशनों से अर्जित किए जा सकते हैं और सामान्य बिंदुओं से भुनाए नहीं जा सकते। एक पूर्ण टेक्नोलॉजी वृक्ष भविष्य के विकल्पों और विशाल इंजीनियरिंग मिशनों को अनलॉक करेगा। ए मैथमेटिक्स, सभी विषयों का आधार। यह अन्य साइंस विषयों के लिए लेवल की सीमा निर्धारित करेगा। बी भौतिकी, ब्रह्मांड को समझने में आपकी सहायता कर सकता है। सी जीव साइंस, आपको स्वयं को समझने में मदद कर सकता है। डी इंजीनियरिंग, ट्रांसफॉर्म टूल, पर्यावरण और दुनिया। ई सामग्री साइंस, सामग्री और इंजीनियरिंग को अलग नहीं किया जा सकता है। एफ ऊर्जा साइंस, जीवाश्म ईंधन से हीलियम माइनस तीन तक, लिथियम बैटरी से एंटीमीटर बैटरी तक, वायरलेस ट्रांसमिशन से ultra long distance laser transmission तक, सभी लाइफ एंट्रापी के यूज पर फीड करते हैं। ऊर्जा का डेवलपमेंट समुद्र के दूर के तारों पर होता है। जी सूचना साइंस, आनुवंशिकी गॉड का कोड है, जबकि कोड का अंतिम लक्ष्य गॉड बनाना है। टेक्नोलॉजी शाखा, ये टेक्नोलॉजी वृक्ष की ब्रांचेस है। एक विशिष्ट टेक्नोलॉजी शाखा को अनलॉक करने के बाद अनुभव बिंदुओं को लेवल बढ़ाने की जरूरत होती है। एक अनुभव बिंदु को एक सामान्य बिंदु से बदला जा सकता है। उदाहरण के लिए जेनेटिक्स लेवल एक के लिए बायोलॉजी लेवल एक की जरूरत होती है, लेकिन आप सौ सामान्य बिंदुओं का उपभोग करके जेनेटिक्स लेवल एक को भी अनलॉक कर सकते हैं। O one O O zero. Genetics level दो के लिए बायोलॉजी लेवल दो, इंजीनियरिंग लेवल एक और एक हजार अनुभव बिंदुओं की जरूरत होती है, तभी आप लेवल वन आनुवंशिकी से लेवल टू आनुवंशिकी तक जा सकते हैं। जीरो।
टेक्नोलॉजी खाका, जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, टेक्नोलॉजी ब्लूप्रिंट को समझना आसान है। इनमें नैनोचिप जैसी छोटी परियोजनाएँ, डायसन एरिया जैसी विशाल परियोजनाएँ शामिल हैं।
अगर आप विनिर्माण जरूरतों को पूरा करते हैं तो उन्हें ब्लूप्रिंट के निर्देशों का पालन करके उत्पादित किया जा सकता है। सामान्य पॉइंट मिशन पुरस्कार को सक्रिय करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है या एक नया यादृच्छिक मिशन उत्पन्न करने के लिए 200 पॉइंट का उपभोग किया जा सकता है। टेक्नोलॉजी प्रॉब्लमों को हल करने के लिए सेवन किया जा सकता है। प्रॉब्लम को हल करने की कीमत विषय लेवल, टेक्नोलॉजी ई और प्रॉब्लम को हल करने में ई पर निर्भर करती है।
मिशन, हर बार तीन यादृच्छिक मिशन उत्पन्न होते हैं। आप किसी एक मिशन को निष्पादित करना चुन सकते हैं। पूरा होने पर संबंधित मिशन से पुरस्कार दिए जाते हैं। मिशन के पूरा होने के बाद मिशन पैनल को तुरंत रीसेट कर दिया जाएगा।
राहुल को यह भी नहीं पता था कि चेहरे के किस भाव का यूज करना है। उन्होंने सोचा कि मैथमेटिक्स बेकार है, लेकिन प्रणाली ने बताया कि मैथमेटिक्स अन्य सभी विषयों का ही है। छुटकारे की भावना ने उसे अवाक कर दिया है। राहुल कुछ ऐसा करने वाला था जो उसे और भी शौक कर देने वाला है।
निर्देश गायब होने के बाद उसका विशेषता पैनल तुरंत दिखाई दिया। उच्च टेक्नोलॉजी प्रणाली, यूज करता Rahul. Core science, A mathematics, level zero, शून्य बटा एक हज़ार, बी भौतिकी, level zero, O one O O zero C जीव साइंस, लेवल ज़ीरो, शून्य बटा एक हज़ार, D engineering, level zero, O one O O zero E सामग्री साइंस, लेवल ज़ीरो, शून्य बटा एक हज़ार, एफ ऊर्जा science, level zero, O one O O zero G सूचना science, level zero, O one O O zero technology शाखा, कोई नहीं। टेक्नोलॉजी खाका, कोई नहीं। सामान्य बिंदु, शून्य मिशन, कोई नहीं।
भले ही मैं एक सीधा स्टूडेंट नहीं है, लेकिन मैं अभी भी सर्वश्रेष्ठ हाई स्कूल में से एक में है। क्या जीरो की यह पंक्ति थोड़ी अपमानित नहीं है?
राहुल को नहीं पता था कि उसे हंसना चाहिए या रोना चाहिए क्योंकि उसने जीरो की पंक्ति को देखा। इस सिस्टम ने गलती की होगी। जैसे ही राहुल इसके बारे में सोच रहा है, उसके कंधे हिंसक रूप से हिलने लगे और उसकी चेतना तुरंत शुद्ध व्हाइट डायमेंशन से बाहर आ गई। चैप्टर टू, एक टैलेंटेड स्टूडेंट की लाइफ शैली को एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है। Translator Raj studio creator Raj studio अनुवाद, राहुल, उठो। अपने कंधों को फिर से हिंसक रूप से हिलाने के साथ राहुल ने धीरे से अपनी आई खोली और रोहन का मोटा चेहरा देखा। एफ तारांकन सी के, तुम अंत में जाग गए। राहुल के कंधों को छोड़ते हुए रोहन ने एक लंबी आह भरी। वह माफी मांगते हुए हंसा, आशा है कि आप बुरा नहीं मानेंगे। मेरा मतलब आपके आराम में खलल डालना नहीं है। मैंने देखा कि तुम खर्राटे ले रहे थे और मैंने अनुमान लगाया कि तुम ठीक हो। राहुल ने पूछने से पहले आसपास की वाइट दीवारों और हॉस्पिटल के लेवल को ढकने वाली चादर को देखा। मैं कहाँ हूँ? क्या आपको याद नहीं है? टेलीकॉम बिजनेस हॉल में आपको हीट स्ट्रोक हुआ था। रोहन ने कुर्सी पर वापस बैठते हुए कहा। उसने आह भरते हुए और अपनी मोटी जांघों को थपथपाते हुए कहा, आह, मैंने तुमसे कहा था कि हठी मत बनो और तुमने नहीं सुना। हम केवल यह अंशकालिक कर रहे हैं, हम पेशेवर नहीं हैं। इतनी मेहनत करने की क्या बात है? अब आप देखिए, आपने अपने स्वास्थ्य का त्याग किया है, क्या यह इस लायक है? अनिच्छा से राहुल ने मुस्कुराते हुए पूछा, डॉक्टर ने मेरे स्वास्थ्य के बारे में क्या कहा? ज्यादा नहीं, बस थोड़ा सा निर्जलीकरण, रोहन ने कहा। उसने अपनी ठुड्डी से नाइट स्टैंड की ओर इशारा करते हुए कहा, मैंने वहां एक कप पानी रखा है, इसे पीना मत भूलना। राहुल ने अपना गला साफ किया और ईमानदारी से कहा, धन्यवाद।
मुझे धन्यवाद मत दो, आप एक जूनियर स्टूडेंट माने जाते हैं। एक वरिष्ठ स्टूडेंट के रूप में आपकी देखभाल करना मेरा कर्तव्य है, रोहन ने कहा। जैसे ही उसने अपना हाथ हिलाया, उसने कहा, तुम्हें अच्छे से आराम करना चाहिए और जब तुम ठीक हो जाओ तो स्कूल वापस जाना चाहिए। मैं तुम्हारा सैलरी पहले ही चुका चुका हूँ, इसलिए जांच लो कि तुम्हें यह मिल गया है या नहीं। साथ ही हॉस्पिटल के बिल की चिंता न करें, यह बहुत अधिक नहीं था और मैंने इसके लिए पहले ही पेमेंट कर दिया है।
मैं इसे कैसे एक्सेप्ट कर सकता हूँ? ये ठीक है, भावुक मत बनो। मैंने तुम्हारे लिए इस जॉब की व्यवस्था की है। जब तुम्हें कुछ होता है तो यह मेरी जिम्मेदारी है, रोहन ने कहा। वे कुर्सी से खड़े हुए और बोले, हम इस स्टेटस को वहीं पर छोड़ देते हैं। आपको एक दो दिन जाकर आराम करना चाहिए। मत जाओ, फिर से काम करना शुरू करो। राहुल कुछ कहना चाहता था लेकिन उसे शब्द नहीं मिल रहे थे। इसके बजाय उसने अपना सिर हिलाया और धन्यवाद कहा। रोहन ने नो thanks need के संकेत के रूप में अपना हाथ लहराया और चला गया। राहुल हॉस्पिटल के लेवल पर लेट गया और छत की ओर आह भरी।
ऐसा लगता है कि मुझे एक नई अंशकालिक जॉब ढूंढनी है। सारी परेशानी के बाद रोहन शायद उसे वापस नहीं चाहेंगे। उल्लेख नहीं है। राहुल अपने आप में निराश है, उसने उनके लिए बहुत परेशानी खड़ी की है, वो और मदद नहीं मांग सकता है। वो लुढ़का और उस प्रेरक सपने के बारे में सोचा। उसने अपनी आई बंद कर ली और धीरे से फुसफुसाया, सिस्टम। कोई जवाब नहीं। हाईटेक सिस्टम, कोई प्रतिक्रिया भी नहीं। राहुल के गाल थोड़े लाल हो गए थे। एफ तारांकन सी की खातिर। माना कि आखिर सपना था। हालाँकि जब उसने अपनी आँखें खोली तो जो देखा उससे वो दंग रह गया। उसका पूरा परिवेश शुद्ध वाइटाई से ढका हुआ है। विशेषता पैनल के साथ अर्धपारदर्शी होलोग्राफिक डिस्प्ले था जो जीरो से भरा है। सब कुछ ऐसा लगा जैसे यह एक कता है। अपार खुशी में अपनी मुट्ठी निचोड़ने से पहले राहुल को थोड़ी देर के लिए शौक हुआ।
हाँ हाँ, यह सच है, यह सपना नहीं है। अर्ध पारदर्शी विशेषता पैनल पर अचानक अनुस्मारक पाठ की एक पंक्ति दिखाई दी।
यूज करता, कृपया मिशन चुने। राहुल ने अपनी उत्तेजना को नियंत्रित करने की कोशिश की और स्क्रीन की ओर बढ़ते हुए मिशन आइकन को छुआ। उसके तुरंत बाद उसके सामने एक अर्ध पारदर्शी चैट बॉक्स दिखाई दिया। मिशन एक, शारीरिक फिटनेस विवरण। अगर आप वैज्ञानिक अनुसंधान में उत्कृष्टता हासिल करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको एक स्वस्थ बॉडी की जरूरत है। आपको पत्रकारों से आगे निकलना है, लाश से लड़ना है और बहत्तर घंटे तक लगातार प्रदर्शन करना है। अपने बॉडी को प्रशिक्षित करना कोई आसान उपलब्धि नहीं है। यूज करता, कृपया अभी शुरू करें। जरूरतें, एक घंटे में पांच किलोमीटर की जॉगिंग। टाइमर शुरू करने के मिशन के बारे में सोचें। विफलता पर चुनौती दोहराने में एबल। इनाम, किसी भी साइंस विषय के लिए 20 अनुभव पॉइंट, एक लकी ड्रॉ टिकट, 100 प्रतिशत कचरा। मिशन दो, संबंध इवॉल्व करें विवरण। अगर आप अकादमिक एरिया में रहना चाहते हैं और लोगों को रात का खाना खरीदना नहीं चाहते हैं तो आपको रिश्तों को प्रबंधित करना सीखना होगा। जरूरतें, मुंबई हाई स्कूल के मैथमेटिक्स के प्रमुख प्रोफेसर लू फॉर्मपिंग के साथ अच्छे संबंध इवॉल्व करें। न्यूनतम relationship score 30, mission relationship score लक्ष्य मिशन शुरू होने के बाद प्रदर्शित किया जाएगा। इनाम, 100 मैथमेटिक्स अनुभव पॉइंट, 400 सामान्य बिंदु, एक लकी ड्रॉ टिकट, सत्तानवे प्रतिशत कचरा, तीन प्रतिशत हाईटेक नमूना।
मिशन तीन, एक टैलेंटेड स्टूडेंट की लाइफ शैली को एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है।
जरूरतें, 24 घंटे पुस्तकालय में स्टडी करें। शुरू करने के मिशन के बारे में सोचें।
पुरस्कार, प्रत्येक विषय के लिए अनुभव पॉइंट की संख्या पढ़ी जाने वाली पुस्तकों के प्रकार और पुस्तकों के मूल्य स्कोर द्वारा निर्धारित की जाती है। सौ सामान्य बिंदु, एक लकी ड्रॉ टिकट, नब्बे प्रतिशत कचरा, नौ प्रतिशत नमूना, एक प्रतिशत ब्लूप्रिंट।
यह व्यवस्था काफी ईमानदार है। इसने प्रतिशत भी दिया।
लेकिन यह चल रहा मिशन क्या है? सौ प्रतिशत कचरा हो रहा है। एफ सीकिंग घोटाला। इसके अलावा यह एक प्रोफेसर के साथ डेवलपमेंटशील संबंध क्या है? उसे रात का खाना खरीदना, उसे गिफ्ट दे रहे हैं। किसी भी तरह से यह मुझे बहुत पैसा खर्च करेगा।
केवल अंतिम मिशन थोड़ा सा सामान्य लगता है, भले ही इसने यह नहीं बताया कि यह कितने अनुभव पॉइंट देगा। कचरा मिलने की पॉसिबिलिटी सबसे कम है। गेम थ्योरी के नजरिए से यह मिशन सबसे अच्छा रास्ता होना चाहिए, है ना?
उल्लेख नहीं है, 24 घंटों के लिए पुस्तकालय में स्टडी करना बहुत आसान लगता है।
सब कुछ पर विचार करने के बाद राहुल ने संकोच नहीं किया और तीसरा मिशन चुना। एक टैलेंटेड स्टूडेंट के लाइफ को किसी एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं होती है।
चुनने के बाद आप मिशन को बदल नहीं सकते, कोई सीमा नहीं है। अगर आप मिशन को छोड़ देते हैं तो 200 सामान्य पॉइंटों का जुर्माना लगाया जाएगा। यूजकर्ता के पास वर्तमान में शून्य सामान्य बिंदु है। क्या आप अपने चयन की पुष्टि करते हैं? पहला रिमाइंडर।
राहुल ने संकोच नहीं किया और कहा, पुष्टि करें।
चयन पूरा हुआ। सब अच्छा हो। व्हाइट रोशनी की किरणें चमक उठी। विशेषता पैनल का मिशन खंड कोई नहीं से मिशन तीन में चला गया। राहुल ने अपनी आई बंद कर ली और एक गहरी सांस ली। वो सिस्टम से बाहर निकलने के लिए फुसफुसाया। जब उसने अपनी आई खोली तो उसने देखा कि वह हॉस्पिटल के कमरे में वापस आ गया है। वो कुछ देर के लिए लेवल पर लेट गया और नई जानकारी को संसाधित करने में कुछ मिनट लगा। उसे पता नहीं क्यों, लेकिन वो किसी तरह इस हाई टेक सिस्टम का यूज़ करता बन गया। उसने वापस सोचा जब रोहन ने उसे जगाया। सिस्टम का प्लेस उसकी चेतना में गहराई से समाहित होना चाहिए क्योंकि यह इस कथा से बाहर की चीज़ है। इसके अलावा, सिस्टम स्पेस और बाहर का टाइम समवर्ती रूप से प्रवाहित होना चाहिए। सच कहूँ तो राहुल को ऐसा महसूस भी नहीं हुआ था कि सिस्टम सच में एग्जिस्टेंस में है।
हालाँकि इन सब बातों से कोई फ़र्क नहीं पड़ा। यह किसी एलियन की योजना हो सकती है, अप्रैल फूल का मज़ाक हो सकता है, या उसके दिमाग में कुछ गलत हो सकता है। उसने पहले ही मिशन को एक्सेप्ट कर लिया था ताकि वह पता लगाने के लिए इसे पूरा कर सके।
राहुल ने नाइट स्टैंड से पानी का प्याला उठाया और उसे पी लिया, फिर वो लेवल से बाहर निकला। उन्होंने नर्स से अपने बॉडी का टेम्परेचर मापा और पुष्टि हुई कि वह ठीक है। इसके बाद वह हॉस्पिटल से चला गया और बस को स्कूल वापस लेने के लिए निकटतम बस स्टॉप पर चला गया। जब वो अपने हॉस्टल में वापस आया तो कमरे में केवल लियो रूई है, उसके अन्य दो रूममेट इंटरनेट कैफ़े गए होंगे। लियो रूई ने देखा कि राहुल वापस आ रहा है और उसने अपनी पाठ्य पुस्तक नीचे रख दी। उन्होंने अपना चश्मा ठीक करते हुए पूछा, राहुल, मैंने सुना है कि आपको हीट स्ट्रोक हुआ है? हाँ, लेकिन ये कोई बड़ी बात नहीं है, राहुल ने मुस्कराते हुए कहा। वो अपने लेवल की ओर चल दिया। इस प्रकार के चार व्यक्ति हॉस्टल के लिए ऊपरी चारपाई एक लेवल है, जबकि निचली चारपाई में एक मेज और एक कैबिनेट है। राहुल ने अपने सभी कार्ड कैबिनेट की दराज में जमा कर दिए।
दराज में थोड़ी खोज करने के बाद राहुल को राहत मिली कि फाइनली उसे अपना पुस्तकालय कार्ड मिल गया। इसके बाद वह बैग लेकर हॉस्टल से चला गया।
सर्द रात की हवाएँ छत के पेड़ों पर चली, जिससे ये सरसराहट की आवाज़ कर रही है।
गलियाँ रोशनी से जगमगा उठी। स्टूडेंट स्टूडेंट और शिक्षक हाथों में पाठ्य पुस्तकें लिए घूम रहे थे। मैदान पर कुछ लोग हाथ पकड़कर चल रहे थे तो कुछ साथी के साथ दौड़ रहे थे। यह लगभग ऐसा था जैसे यह विद्यालय हमेशा जीवंत और ऊर्जा से भरा रहेगा।
आठ बज चुके थे। राहुल ने चमकीली रोशनी वाली लाइब्रेरी को देखा और अपरिचितता और पुरानी यादों को महसूस किया।
मुझे यहाँ आए हुए कितना टाइम हो गया है? उसने गहरी सांस ली। बेचैनी की भावना के साथ वो पुस्तकालय में चला गया। चैप्टर थ्री, एक सच्चा जीनियस अपना टाइम कभी बर्बाद नहीं करेगा। Translator Raj studio creator Raj studio अनुवाद, मिशन शुरू। राहुल ने अपनी आई बंद कर ली और फुसफुसाया। अगर यह पर्याप्त नहीं था तो उसने इसे दो बार और किया।
जब उसने अपनी आई खोली तो उसने अपने सामने अर्ध पारदर्शी शब्दों की एक पंक्ति तैरती देखी।
मिशन तीन शुरू होता है। वर्तमान टाइम ज़ीरो घंटा। लाइब्रेरी से बाहर निकलने पर टाइमर बंद हो जाता है। राहुल अचानक सामने आए शब्दों से चौंक गया। उसने एरिया के चारों ओर देखा और जब उसने देखा कि एक स्टूडेंट अर्ध पारदर्शी शब्दों के माध्यम से ठीक चल रहा है तो वह आराम करने लगा। यह पता चला कि सिस्टम के शब्दों को कोई और नहीं देख सकता है।
वैसे भी 24 घंटे पुस्तकालय में कुछ किताबें पढ़ने में बिताएँ और मिशन पूरा हो जाना चाहिए, है ना?
राहुल मैथमेटिक्स अनुभाग की ओर चल पड़ा क्योंकि यह कुछ नहीं से बेहतर है, वो किताबें पढ़ने ही वाला था कि अचानक उसने देखा कि किताबों पर नंबर के लेबल लगे हैं। साथ ही इन नंबर लेबल के रंग में एक पैटर्न है जैसे जैसे संख्याएँ बड़ी से छोटी होती गई, रंग लाल से सलेटी होते गए।
The Don's foundation of modern analysis ten. रैखिक बीज मैथमेटिक्स रीप शून्य नया मैथमेटिक्स एनालाइज व्याख्यान सौ।
क्या बकवास है? राहुल को अचानक मिशन तीन के पुरस्कारों की याद आई। पुस्तकों के मूल्य स्कोर के आधार पर मिशन के अनुभव पॉइंट प्रदान किए गए। दूसरे शब्दों में, अगर वो केवल पुस्तकालय में रहता है तो उसे केवल लकी ड्रॉ का टिकट मिलता है।
एक सच्चा जीनियस अपना टाइम पुस्तकालय में कभी बर्बाद नहीं करेगा।
राहुल ने इसके बारे में सोचते हुए घोट लिया। हालाँकि, एक बात थी जो उसे समझ नहीं आ रही है, उन्नत मैथमेटिक्स या पाठ्य पुस्तकों के पॉइंट इतने कम क्यों थे, जबकि शुरुआती मैथमेटिक्स या पाठ्य पुस्तकों के पॉइंट इतने अधिक थे?
विशेष रूप से यह देखते हुए कि the Don's foundation of modern analysis को उनके शिक्षक द्वारा पढ़ना चाहिए के रूप में भारी एबल और सिफारिश की गई है। स्टूडेंट के लिए इस पाठ्य पुस्तक को पूरी तरह से समझना बहुत हार्ड है। इसे समझने के लिए कम से कम सच और सामान्य कार्यों से परिचित होने की ज़रूरत होगी। उन्हें अचानक याद आया कि उनके चारित्रिक पैनल में उनका मैथमेटिक्स लेवल ज़ीरो है, वह इससे हल्के से दंग रह गए।
कोई अचरज नहीं, हो सकता है कि तथाकथित मूल्य स्कोर उसके वर्तमान ज्ञान लेवल पर आधारित हो।
तथाकथित मूल्य स्कोर के दो पहलू थे। रीमैन के अनुमान को एक उदाहरण के रूप में लें। इसने रीमैन के अनुमान की नींव पर निर्मित हज़ारों मैथमेटिक्स सिद्धांतों के साथ अकादमिक दुनिया में महत्वपूर्ण मूल्य जोड़ा। इसलिए इसका मूल्य बहुत अधिक है। हालाँकि, राहुल के संबंध में उसके लिए रीमैन के अनुमान को समझना बहुत मुश्किल होगा और इससे उसे अपनी पढ़ाई में मदद नहीं मिलेगी। इसलिए मान स्कोर ज़ीरो है।
राहुल ने मूल्य स्कोर को समझा और नया मैथमेटिक्स या एनालाइज व्याख्यान लेने से पहले संकोच नहीं किया।
संयोग से उसके मैथमेटिक्स एनालाइज टू की परीक्षा दो सप्ताह में है, वह कुछ आठ विषयों को पूरी तरह से नहीं समझ पाया है, इसलिए इसे उसका संशोधन माना जाएगा।
जब उन्हें सीट मिली तो वे बैठ गए और मैथमेटिक्स या एनालाइज की किताब पढ़ने लगे। सच कहूँ तो उन्हें सच में मैथमेटिक्स में गहराई तक उतरना पसंद नहीं है, लेकिन शॉकिंग रूप से वे किताब पढ़ना बर्दाश्त कर पा रहे थे।
वह नहीं जानता था कि यह व्यवस्था के प्रभाव के कारण है, लेकिन उसने महसूस किया कि वह धीरे धीरे पूर्ण एकाग्रता की स्टेटस में प्रवेश कर रहा है। यह लगभग ऐसा था जैसे वह अपने आसपास सब कुछ भूल गया हो। केवल वे और उनकी पुस्तक है और कुछ भी एग्जिस्टेंस में नहीं है।
जैसे जैसे टाइम धीरे धीरे बीतता गया, पुस्तकालय में कम और कम लोग थे। राहुल इससे अप्रभावित है, वो अभी भी किताब के ज्ञान के सागर में गहराई से डूबा हुआ है। किसी ने उसके कंधे को थपथपाया और उसे विसर्जन की स्टेटस से बाहर कर दिया। स्टूडेंट, दस बज गए हैं, पुस्तकालय बंद होने वाला है, लाइब्रेरियन ने कहा। पाठ्य पुस्तक में एक बुकमार्क डालने से पहले राहुल जल्दी से खड़ा हो गया। उन्होंने कहा, ओह, क्षमा करें, मैं टाइम के बारे में भूल गया, मैं अभी सफ़ाई कर देता हूँ। पसीना मत, मैं यहाँ कई सालों से काम कर रहा हूँ और यह पहली बार है जब मैंने किसी स्टूडेंट को मैथमेटिक्स की किताब पर केंद्रित देखा है, लाइब्रेरियन ने कहा। क्या मैं अभी भी किताबें उधार ले सकता हूँ? मैं इस किताब को उधार लेना चाहता हूँ, राहुल ने कहा। वो अभी भी उस एकाग्रता से अट्रैक्ट था जो उसके पास पहले थी और उसे अपूर्णता की भावना महसूस हुई। उसे पहले कभी मैथमेटिक्स के सवाल हल करने की इतनी लत नहीं पड़ी है।
ये लगभग ऐसा था जैसे वो कोई उपन्यास पढ़ रहा हो, पाठ्य पुस्तक नहीं, एक उपन्यास जिसमें मैथमेटिक्स का लाइफ समाहित है। लाइब्रेरियन ने देखा कि वह कितना विनम्र था और इसलिए उसने तेज़ी से कहा, ठीक है, चाहो तो जाओ और उधार लो। कंप्यूटर अभी भी चालू है और मैं इसे प्रोसेस करने में आपकी मदद करूँगा। क्या तुम अपना पुस्तकालय कार्ड लाए हो? राहुल ने ईमानदारी से कहा, मैं इसे लाया, धन्यवाद। चिंता न करें। राहुल ने पाठ्य पुस्तक को अपने बैग में भर लिया और जल्दी से पुस्तकालय से निकल गया। वो होलोग्राफिक पैनल से गुजरे और मिशन टाइमर रुक गया। हालाँकि, राहुल का ध्यान कहीं और है, वो एक सेकंड भी बर्बाद नहीं करना चाहता है, वो केवल पढ़ने के उस जादुई अनुभव पर वापस लौटना चाहता है। वो वापस अपने हॉस्टल में चला गया। उसके अन्य दो रूममेट्स वापस आ गए थे और वे लीग ऑफ़ लेजेंड्स खेल रहे थे। हुआन गुआंगमिंग ने दरवाज़ा खोले जाने की आवाज़ सुनी। वो अपने साथियों के साथ तीव्रता से लड़ रहा था और कहने के लिए अपना सिर भी नहीं घुमाया। बड़ी झो, लीग? उन्होंने लीग शब्द का अतिशयोक्तिपूर्ण उच्चारण किया क्योंकि यह उनका वाक्यांश था जो किसी को बुलाने वाले की दरार पर लड़ने के लिए आमंत्रित करता है। आज नहीं, मुझे अभी भी कुछ काम करना है, तुम लोग खेल सकते हो, है ना? She शांगटेंग ने विरोधियों को पीछे धकेल दिया और उनके पास कुछ पल बिताने का मौका है। उसने पीछे मुड़कर देखा और देखा कि राहुल नीचे बैठा है और एक पाठ्य पुस्तक पढ़ रहा है जिसे उसने अपने बैग से निकाला है। वो अचानक चिल्लाया, क्या बकवास है, राहुल, तुम्हें पढ़ाई से इतना प्यार कब हुआ? लियो रूई ने सुना कि राहुल पढ़ रहा था, इसलिए उसने खुद को राहुल की मेज पर देखने के लिए मजबूर किया। राहुल हंसा, ये समझाना बहुत मुश्किल था, इसलिए उन्होंने एक बहाना बनाया, क्या परीक्षा का टाइम जल्द ही नहीं है? मैं अभी भी बहुत सारे विषयों को नहीं समझता, अगर मैं अभी संशोधन नहीं करता हूँ तो बहुत देर हो जाएगी, मैं परीक्षा के बाद आप लोगों के साथ लीक करूँगा। एफ तारांकन सी के कोशिश कर रहा है, बस परीक्षा पास करो, हुआन गुआंगमिंग ने कहा जब उसने दुश्मन के नेक्सस टावरों पर हमला करने के लिए माउस को ज़ोर से क्लिक किया। अगर राहुल को सही ढंग से याद किया जाए तो हुआन गुआंगमिंग ने पिछले सेमेस्टर में भी यही बात कही है। हालाँकि हुआन गुआंगमिंग का मैथमेटिक्स वन परीक्षा का स्कोर 89 है, ये लियू रुई की टैलेंट से केवल वन पॉइंट कम है। सब छुप छुप कर मेहनत कर रहे थे। राहुल हंसे और ज़्यादा कुछ नहीं बोले। वो बुकमार्क किए गए पृष्ठ पर फ्लिप करता है और पाठ्य पुस्तक पर ध्यान केंद्रित करता है। दस सेकंड बीत गए, दस सेकंड बीत गए, पाँच मिनट बीत गए। उसने अपने पीछे से जीत की आवाज़ सुनी। राहुल ने जहाँ से शुरू किया है वहाँ वापस जाने से पहले उसने दो पेज पढ़ना भी पूरा नहीं किया है, शब्द उसके दिमाग में नहीं जा रहे थे। हाँ हाँ चांदी चार, मैंने रैंक किया, हुआंग गुआंगमिंग ने अहंकार पूर्वक कहा और वह अपनी कुर्सी पर पीछे झुक गया। मैं तुम्हें ले गया, तुम कचरा, शी शांग ने अपनी कुर्सी पर वापस झुकते हुए और अपनी पीठ को फैलाते हुए कहा। तुम मुझे नहीं ले गए, मैंने अपने अद्भुत लेवलाक के साथ निशानेबाज को तुरंत मार डाला। कमाल है, मेरे गधे, जब आप भागे ऐड हो तो बकवास करना बंद करें, मैं तुम्हें एलो हेल एक से लेकर आया हूँ, मुझे तुम्हारी गान को चांदी तक लाने के लिए स्मर्फ करना पड़ा, तुम कल दिन की पहली जीत भी भूल गए।
राहुल के पास ध्यान केंद्रित करने का कोई रास्ता नहीं है।
ऐसा इसलिए नहीं था क्योंकि उसके रूममेट बात कर रहे थे, वो सिर्फ़ अपना ध्यान पाठ्य पुस्तक पर केंद्रित नहीं कर सका। उनकी मन स्टेटस अब उनके स्टडी की सामान्य स्टेटस के बराबर है, थोड़ी सी व्याकुलता उसकी विचार प्रक्रिया को बाधित कर देगी।
वापस पुस्तकालय में लोग बात कर रहे थे और घूम रहे थे, लेकिन वह अभी भी पूरी तरह से पाठ्यपुस्तक की दुनिया में डूबा हुआ है।
राहुल ने एक गहरी सांस ली और न्यू मैथमेटिकल एनालिसिस लेक्चर्स किताब रख दी। शायद यह व्यवस्था की पावर थी। चैप्टर फोर प्रत्येक व्यक्ति प्रश्नों का स्टडी करता है, मैं पुस्तकों का स्टडी करता हूँ।
Translator, Raj studio creator, Raj studio अनुवाद सुबह के छह बज रहे थे जब उसने महसूस किया कि उसका लेवल धीरे धीरे हिल रहा है। लियू रूई ने अपनी थकी हुई आँखों को टेढ़ा किया और यह पता लगाने की कोशिश की कि झटके कहाँ से आ रहे थे। जब उसने राहुल को सीढ़ी से उतरते देखा तो उसने नाटकीय ढंग से पूछा, झो, तुम इतनी जल्दी जाग गए? राहुल ने चुपचाप जवाब दिया क्योंकि वो अपने दो अन्य रूममेट्स को जगाने से डर रहा है। हाँ, लियू रूई कायम रही और उसने फिर से पूछा, दोबारा काम करना? राहुल ने अपना सिर हिलाने से पहले झिझकते हुए जवाब दिया, नहीं जा रहा, मैं कुछ दिनों के लिए आराम कर रहा हूँ। यह इतनी जल्दी है, फिर कहाँ जा रहे हो? पुस्तकालय? अचानक लियू रूई को नींद नहीं आ रही है। राहुल अपने दांत ब्रश करने के लिए शौचालय गया। जब वह वापस आया और उसने लियू रूई को अपने लेवल से नीचे उतरते देखा तो उसने उत्सुकता से पूछा, क्या तुम अब सो नहीं रहे हो? स्टडी करो, लियू रूई ने अपना प्रसाधन लेते हुए कहा और तेजी से शौचालय की ओर चल दिया। राहुल को नहीं पता था कि अपने अत्यधिक प्रतिस्पर्धी रूममेट पर हंसना है या रोना है। अंत में उसने अपना सिर हिलाया और कुछ नहीं बोला। कमरे से निकलने से पहले उसने अपने जूते पहन लिए और अपना बैग उठा लिया। आमतौर पर जून में मुंबई एक बिजी चूल्हे की तरह है, लेकिन सुबह एक अपवाद है। सुबह की हवा एक धुंध से भरी हुई थी जो अपने साथ एक सुखद सुगंध लेकर आई है। सभी के चेहरों पर हवा का झोंका धीरे से चला गया। यह ठंडा और ताज़ा महसूस हुआ और बिल्कुल गर्म नहीं हुआ। सुबह सुबह स्कूल एक विनम्र महिला की तरह था जो धीरे धीरे पास आती है। रात के टाइम की तुलना में ये लगभग दूसरी जगह जैसा है। राहुल ने स्कूल कैफेटेरिया से दो बंस और एक कप सोया दूध खरीदा। खाना खाने के बाद वह आराम से लाइब्रेरी की ओर चल पड़ा। यह कोई शौक नहीं था कि मुंबई एक प्रसिद्ध और प्रसिद्ध हाई स्कूल है। पुस्तकालय में अभी तक कोई कर्मचारी नहीं था, लेकिन स्टूडेंट अभी भी पुस्तकालय के एंट्री गेट के बाहर पढ़ते हैं। राहुल ने भी अपनी लेवल चार की शब्दावली की किताब पढ़ना शुरू किया। हालाँकि बाहर पढ़ना पुस्तकालय में पढ़ने की तुलना में बहुत बुरा है, लेकिन अपने आसपास के स्टडी शील स्टूडेंट के प्रभाव के कारण यह एक्सपेक्टेशन से बेहतर है। राहुल साढ़े सात बजे तक लाइब्रेरी के बाहर इंतजार करता रहा। अंत में लाइब्रेरियन पहुँचे और दरवाजे खोल दिए। पुस्तकालय के दरवाजे खुल गए और स्टूडेंट लहरों के ज्वार की तरह फाटकों से बह निकले। कुछ ही मिनटों में लाइब्रेरी के बाहर की भीड़ गायब हो गई। राहुल ने अंदर भीड़ का पीछा किया और किसी भी किताब को ब्राउज करने की जहमत नहीं उठाई। इसके बजाय उसने तुरंत उन्नत बीज मैथमेटिक्स उठाया और एक शांत कोने में बैठ गया। राहुल ने अनुमान लगाया कि पूर्ण एकाग्रता की स्टेटस में वह लगभग एक से दो घंटे में एक चैप्टर पढ़ सकता है। इसमें विषय बिंदुओं को याद करना, गणना करना, प्रश्न एनालाइज और अन्य पहलू शामिल थे। राहुल को नए मैथमेटिक्स या एनालाइज व्याख्यान में शेष विषयों को समाप्त करने से पहले शायद दोपहर तक का टाइम लगेगा। उन्होंने कुछ उन्नत बीज मैथमेटिक्स को संशोधित करने के लिए दोपहर का यूज करने का निर्णय लिया। राहुल ने एक गहरी सांस ली और न्यू मैथमेटिकल एनालिसिस लेक्चर्स से बुकमार्क किए गए पेज पर फ्लिप किया। उसने अपना ध्यान पाठ्य पुस्तक पर केंद्रित करना शुरू किया। इसके तुरंत बाद वह विसर्जन की स्टेटस में प्रवेश करने लगा और अपने आसपास सब कुछ भूल गया। ये सिर्फ वो और उसकी पाठ्य पुस्तक थी। टाइम धीरे धीरे बीतता गया और जल्दी ही साढ़े ग्यारह बज गए। राहुल ने आराम किया और पाठ्यपुस्तक बंद कर दी। उन्होंने अंत में नया मैथमेटिक्स या एनालाइज व्याख्यान समाप्त किया। पाठ्यपुस्तक का मूल्य पॉइंट घटकर केवल पांच रह गया है।
इस अवलोकन ने उनकी परिकल्पना की पुष्टि की। सिस्टम ने पुस्तकों को अकादमिक दुनिया के लिए इसके मूल्य के आधार पर नहीं, बल्कि राहुल के मूल्य के आधार पर स्कोर किया। जैसा कि मान स्कोर पाँच था और ज़ीरो नहीं है, ऐसा इसलिए हो सकता है क्योंकि पाठ्य पुस्तक के कुछ हिस्से थे जिन्हें राहुल पूरी तरह से नहीं समझ पाए थे। उसे पूरी तरह से समझने के लिए उसे फिर से पढ़ना होगा। ज़ाहिर है, राहुल ऐसा नहीं कर रहा है, वह अपना कीमती टाइम केवल पाँच बिंदुओं पर क्यों बर्बाद करेगा? यह एक प्रतिकूल सौदा है। जब दोपहर के भोजन का टाइम हुआ, राहुल ने पाठ्य पुस्तक बंद कर दी और पुस्तकालय से बाहर निकलने लगा। उसने पुस्तकालय के मुख्य द्वार से प्रवेश किया और सूचना फलक पर दृष्टि डाली। शेष मिशन का टाइम घटकर 18 घंटे हो गया। अचानक राहुल नहीं चाहता था कि मिशन इतनी जल्दी खत्म हो। उसने पिछले छह घंटों में पिछले ईयर की तुलना में अधिक सीखा है। राहुल ने उस बंद पड़ी, उन्नत बीज मैथमेटिक्स पाठ्य पुस्तक के बारे में सोचा और हिचकिचाया। उसके पास अभी भी सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की परीक्षा है, हो सकता है कि उसे इसके बदले सी के लिए एक पाठ्य पुस्तक मिलनी चाहिए थी। अंग्रेज़ी भी है, उन्हें नहीं पता था कि अंग्रेज़ी किताबों का वैल्यूज़ को है या नहीं, लेकिन एंट्री गेट के पास के अंग्रेज़ी अखबारों के पास कोई नहीं है। उच्च टेक्नोलॉजी प्रणाली में मात्रात्मक विषयों के प्रति अजीब पूर्वाग्रह था और यह अच्छा नहीं है। राहुल को अपने भोजन कार्ड के साथ भोजन का सेट मिला और जल्दी से वापस पुस्तकालय में लौट आया। सबसे पहले उसने वह किताब लौटाई जो उसने पढ़ी है, फिर वह अलमारियों में गया और अपनी सीट पर वापस बैठने से पहले सी लैंग्वेज फिफ्थ एडिशन उठाया। लंच ब्रेक खत्म होते ही लाइब्रेरी में फिर से भीड़ हो गई। राहुल पूरी तरह से उन्नत बीज मैथमेटिक्स पर केंद्रित है। वह अगले चैप्टर की ओर बढ़ने ही वाला था कि उसे लगा कि कोई उसके हाथ को थपथपा रहा है। उसने ऊपर देखा और एक खूबसूरत लड़की को एक पोनीटेल और गोल चश्मे के साथ देखा। वो एक कलम पकड़े हुए थी और क्षमाप्रार्थी दिख रही है। क्लासमेट, आपको परेशान करने के लिए खेद है। क्या मैं आपसे एक प्रश्न पूछ सकता हूँ? राहुल ने जल्दी से सिर हिलाया। ज़रूर, दूर पूछो। भले ही उनकी पढ़ाई बाधित हो गई, लेकिन वे बिल्कुल भी नाराज़ नहीं हुए। वो क्या पूछना चाहती है? भले ही मनुष्य सौंदर्यवादी एलियन है, सामाजिक मेलजोल में सुंदरता का बहुत महत्व है। लेकिन सबके बीच इस लड़की ने मुझसे क्यों पूछा? होना चाहिए क्योंकि मैं बहुत सुंदर हूँ। राहुल अच्छे स्वाद वाले लोगों से प्यार करता था और विनम्रता से सवाल पूछता है। उसका कोई और मकसद नहीं था और वो सिर्फ़ मदद करना चाहता है। धन्यवाद, लड़की ने धीरे से कहा। उसने तेज़ी से अपनी कुर्सी राहुल के बगल में सरका दी और सोच समझकर एक कलम और कागज़ ले आई। राहुल ने कलम ली और सवाल देखने लगा, मुझे देखने दो, सीमाएँ ढूंढना, है ना?
धनात्मक संख्याएँ और बी ज्ञात कीजिए। समीकरण x zero lim one x b sin x two a plus two t d t equals one अभिन्न सीमा x और शून्य है।
उसने इस प्रकार का प्रश्न पहले कभी नहीं किया था, लेकिन उसे याद आया कि उसने अभी अभी पढ़ी पाठ्यपुस्तक में ऐसा ही एक प्रश्न देखा है। उत्तम, वह अभी बीज मैथमेटिक्स के बारे में सीख रहा है, उनके स्किल को परखने का टाइम आ गया है। राहुल ने सोचना शुरू करते ही कलम को घुमाना शुरू कर दिया। उन्होंने ये कहने से पहले एक मिनट से भी कम टाइम लिया, मैंने इसे हल कर लिया। आप, आपने इसे ऐसे ही हल कर लिया? चेन युशान ने संदेह से पूछा। उसने सोचा कि बिना कुछ लिखे उसने इसे कैसे हल किया। राहुल ने लड़की को देखा और सोचा कि यही कारण है कि उन्होंने कहा कि स्तन का शेप बुद्धि के व्युत्क्रमानुपाती है।
हालाँकि, ईमानदारी से कहूँ तो वह शौक था कि उसने कितनी तेज़ी से सवाल हल किया। उन्होंने इस तरह के सवालों को पहले भी हल किया था, लेकिन यह इतना आसान कभी नहीं है, उसने कागज़ का प्रयोग भी नहीं किया। सवाल हल करने के कदम उसके दिमाग में आ ही गए।
राहुल ने अपना टाइम बर्बाद नहीं किया और प्रश्न पर काम करना लिखना शुरू कर दिया। लिखते टाइम उन्होंने व्याख्या करना शुरू किया, विशिष्ट शून्य बटा शून्य अपरिभाषित समीकरण। बस लोपिटल के नियम का प्रयोग करें। पहला कदम अभिन्न को अलग करना है। यह आसान है है ना? X zero से lim one B C S x equals zero, b बराबर एक है। इसे वापस समीकरण में डालें और आपको ए इक्वल्स फोर मिलेगा। उत्तर की जाँच करें और देखें कि क्या मैं सही हूँ।
चेन युशान ने कागज़ को खाली देखा। उसने सोचा कि इस लड़के के समझाने की स्पीड उसके सुनने की स्पीड से तेज है। जब उसने दोनों उत्तर लिखे, तब भी वो सवाल को हल करने के बारे में सोच रही है। जब वो उत्तर पृष्ठ पर पलटी तो उसे उस पर संदेह हुआ, उसकी आई चौड़ी हो गई।
यह सा सी एच एच में उत्तर है। राहुल ने लड़की के चेहरे के भावों को देखा और खुद को रोक नहीं सका, लेकिन हंस पड़ा। उन्होंने कलम को घुमाते हुए कहा, यह लोपिटल के नियम का बहुत आसान प्रयोग है। गणना भाग आसान है। क्या आप फ्रेशमैन हैं? प्रमुख क्या?
चेन युशान ने शर्माते हुए धीरे से कहा, मैं एक मास्टर का स्टूडेंट हूँ। उसके मुँह से शब्द निकलने के बाद उसका चेहरा और भी लाल हो गया है। उसे शर्म नहीं आई, लेकिन वो गुस्से में थी, वह नाराज़ थी। ये सिर्फ़ एक मैथमेटिक्स का सवाल हल कर रहा है। शेखी बघारने की कोई बात नहीं। मैंने में हाई स्कूल मैथमेटिक्स को छुआ नहीं है। अगर तुम मुझसे बेहतर हो तो कौन परवाह करता है? वर्ग का एक टुकड़ा नहीं, चुदाई एकल दोस्त, क्या अकेला है? चेन युशान का गुस्सा थोड़ा कम हुआ। वह भी अकेली क्यों है इसका कारण यह था कि उसके क्रश ने उसे नजरअंदाज कर दिया है। ठीक है, राहुल ने एक अजीब एक्सप्रेशन के साथ कहा। उसने सोचा कि वह अपने यह में है, उसे इस बात का एहसास नहीं था कि वह एक मास्टर की लड़की के साथ बिहेव कर रहा है। वो माफ़ी मांगने ही वाला था कि सामने की सीटों से अचानक ज़ोर से खांसने की आवाज़ आई। चेन युशान को एहसास हुआ कि उसकी बातचीत दूसरे लोगों को परेशान कर रही है, वह शर्मा गई और चंचलता से अपनी जीभ बाहर निकाल ली। अपनी सीट पर वापस बैठने से पहले उसने कागजात और प्रश्न पत्र ले लिए। राहुल को माफ़ी मांगने का मौका भी नहीं मिला, उसका नाम या वीचैट नंबर हासिल करने का उल्लेख नहीं किया। वो बैठ गया और कुछ देर विचार करता रहा, फिर उसने अपना सिर हिलाया और फिर से उन्नत बीज मैथमेटिक्स पढ़ना शुरू किया। पढ़ाई लड़कियों से ज़्यादा ज़रूरी है, नेटवर्किंग और रिश्ते। क्षमा करे, लेकिन एक सच्चा टैलेंटेड स्टूडेंट उस सामान के साथ नहीं खेलता। मैथमेटिक्स को लेवल वन तक रैंक करने का मतलब है कि मैंने दुनिया को जीत लिया होता। जल्दी से राहुल वापस एकाग्रता की स्टेटस में आ गया है, जो कुछ हुआ था उसके बारे में वो पूरी तरह से भूल गया क्योंकि वो बस एक छोटी सी बाधा है। चैप्टर फाइव, लकी ड्रॉ से पहले अपना चेहरा धो ले। Translator Raj studio creator Raj studio अनुवाद। पुस्तकालय दस बजे बंद हो गया। राहुल के पास उन्नत बीज मैथमेटिक्स और सी भाषा पाँचवें संस्करण को समाप्त करने के लिए पर्याप्त टाइम है। पुस्तकालय से बाहर निकलते टाइम राहुल ने मिशन पैनल पर नजर डाली और देखा कि केवल नौ घंटे शेष थे। उसे थोड़ी निराशा हुई। उसे बमुश्किल लगा कि पंद्रह घंटे बीत चुके हैं। इससे पहले पाठ्य पुस्तकों को पढ़ते टाइम उन्हें कभी इस तरह टाइम बीतता हुआ महसूस नहीं हुआ है।
पूरे दिन स्टडी के बाद उन्हें एक प्रॉब्लम का पता चला। जब वह एक किताब पढ़ना समाप्त कर लेता है तो उस किताब का मूल्य स्कोर एक पॉइंट तक घट जाता है। इतना ही नहीं, बल्कि अन्य बराबर पुस्तकों के मूल्य स्कोर भी अलग अलग मात्रा में घटेंगे। दूसरी ओर, पुस्तकें जो पहले बहुत कम या ज़ीरो मान स्कोर पर थी, विभिन्न मात्राओं में बढ़ने लगी। उदाहरण के लिए डी डोने फाउंडेशन ऑफ़ मॉडर्न एनालिसिस पुस्तक में शुरुआत में केवल 10 का मान स्कोर है, लेकिन अब ये 30 के मान स्कोर से दोगुना से अधिक हो गया है। जब वो घर चला गया, राहुल मदद नहीं कर सकता था, लेकिन सोच सकता था कि अगर उसके मैथमेटिक्स का लेवल ज़ीरो से एक हो जाता है तो उसके बॉडी का क्या होगा। सर्वज्ञ प्रश्नों को तुरंत हल करने में एबल है? या क्या उसका मस्तिष्क इस ज्ञान से भर जाएगा कि उसे पता भी नहीं था कि एग्जिस्टेंस में है? क्या वो चेंज जिंगरुन की तरह एक प्रसिद्ध मैथमेटिक्स क्या बन जाएगा? राहुल ने इस बारे में सोचा और बिल्कुल भी उत्साहित महसूस नहीं किया, बल्कि वो नर्वस महसूस कर रहे थे। इंसान मस्तिष्क सीमित है, यह उसी तरह था जैसे कोई एक टेराबाइट हार्ड ड्राइव में दो टेराबाइट जानकारी को स्टोर नहीं कर सकता। वो डर गया था कि सिस्टम उसके मस्तिष्क को ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी संग्रहित करने के लिए मजबूर करेगा और यह उसके मस्तिष्क को नष्ट कर सकता है। बेशक, राहुल जानता था कि इसके बारे में चिंता करना टाइम वेस्ट है। केवल सिस्टम ही जानता था कि सच में क्या होगा। बहरहाल, इसका जवाब कल पता चलेगा। उसे आज रात बस एक अच्छी नींद लेनी थी और अपने गर्म दिमाग को आराम देना है। यूज़ करता, मिशन पूरा करने पर बधाई। प्रथम मिशन पुरस्कार बोनस, जेडर से ज़्यादा लकी ड्रॉ टिकट। मिशन पूरा करने का विवरण, पुस्तकालय में पढ़ी जाने वाली पुस्तकें, new mathematical analysis lectures, so values को, high mathematics to boyon edition, so values को, सी लैंग्वेज फिफ्थ एडिशन, सो वैल्यूज़ को, निकिल्स की मैथमेटिकल एनालिसिस ट्रांसलेटेड वर्जन, सत्तावन वैल्यूज़ को, level four English detail explanations, शून्य वैल्यूज़ को, अर्जित कुल मूल्य को, तीन सौ सत्तावन, ग्रेड बी जोड़। मिशन इनाम 500 मैथमेटिक्स अनुभव पॉइंट, 100 सूचना साइंस पॉइंट, 100 सामान्य पॉइंट, एक लकी ड्रॉ टिकट, 90 प्रतिशत कचरा, 9% नमूने, 1% ब्लूप्रिंट। एक और दिन मेहनत से किताबें पढ़ने के बाद राहुल ने फाइनली मिशन पूरा कर लिया। बधाई हो, राहुल उत्साहित महसूस करते हुए पुस्तकालय से बाहर आया। उन्हें बास्केटबॉल कोर्ट के पास एक ऐसी जगह मिली जहां सुरक्षा कैमरे उन्हें नहीं देख सकते थे। उसने चारों ओर देखा कि क्या कोई निकट है। एक गहरी सांस छोड़ी और अपना विशिष्ट फलक खोल दिया। उच्च टेक्नोलॉजी प्रणाली, host Rahul. Core science, A mathematics, level zero, पाँच सौ बटा एक हज़ार, बी भौतिकी, level zero, O one O O zero C जीव साइंस, लेवल ज़ीरो, शून्य बटा एक हज़ार, D engineering, level zero, O one O O zero E सामग्री साइंस, लेवल ज़ीरो, शून्य बटा एक हज़ार, एफ ऊर्जा science, level zero, O one O O zero G सूचना science, level zero, one O O one O O zero technology शाखा, कोई नहीं। टेक्नोलॉजी खाका, कोई नहीं। सामान्य पॉइंट वन हंड्रेड, दो लकी ड्रॉ टिकट। मिशन, कोई नहीं। राहुल थोड़ा निराश था कि उसने लेवल नहीं बढ़ाया, लेकिन उसके पास अभी भी दो पुरस्कार ड्रॉ टिकट थे। उनकी निराशा तुरंत दूर हो गई। उच्च टेक्नोलॉजी प्रणाली क्या पुरस्कार दे सकती है? वह इसका बेसब्री से इंतजार कर रहा था। दोनों टिकटों के अलग अलग ऑड्स थे। पहले मिशन बोनस में पचहत्तर प्रतिशत कचरा, उन्नीस प्रतिशत नमूने और पांच प्रतिशत ब्लूप्रिंट की पॉसिबिलिटी है।
नमूने किस लिए लिए गए थे? राहुल को भी नहीं पता है, हालाँकि सिस्टम के प्रकार को देखते हुए यह निश्चित रूप से खिलौना कार या पानी की बंदूक जैसा कुछ नहीं है, इसे उच्च टेक्नोलॉजी से संबंधित और कचरा से अलग होना है। बेशक थोड़ी सी टेक्नोलॉजी काफ़ी है, अगर उन्हें स्टारशिप मिल भी जाती तो उनके पास उसे पार्क करने की जगह नहीं होती। उल्लेख नहीं करने के लिए उसे पता नहीं होगा कि इसके साथ क्या करना है। उसे बग स्प्रे जैसा कुछ नहीं मिलेगा, है ना? बहरहाल उन्होंने लकी ड्रॉ शुरू किया। उन्होंने घटिया लकी ड्रॉ से शुरुआत की, मिशन इनाम। चलिए चलते हैं। उसके सामने एक चरखा दिखाई दिया। राहुल उस पर लिखे शब्दों को पढ़ नहीं सका, वो केवल धुंधले रंग देख सकता है। उसने अपनी सांस रोक ली। सीधे पहिए की ओर देखते हुए उसने घूमते हुए तीर के डायरेक्शन पर अपना ध्यान केंद्रित किया। अचानक उसका दिमाग चमक उठा। उसने तुरंत अपनी प्रवृत्ति का फॉलो किया और चिल्लाया, रुको। धीरे धीरे स्लो होने से पहले तीर कुछ और सेकंड तक घूमता रहा। बधाई हो, आपने कचरा पुरस्कार जीता है। आपने कोक का एक कैन जीता। निराश मत होइए, कोशिश करते रहो। एफ तारांकन सी के you system को दोष देने से कोई फायदा नहीं हुआ। करने के लिए और भी जरूरी चीजें थी। उन्होंने देखा कि सामान्य बिंदुओं के बगल में कोक कचरा है। तेज तर्रार राहुल ने जल्दी से सिस्टम स्पेस छोड़ दिया। उसने फिर से देखा कि कोई उसके आसपास तो नहीं है। फिर उसने अपना हाथ देखा और सोचने लगा, कोक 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 कोक, डिंग। बिना किसी चेतावनी के राहुल के हाथ में कोक की एक कैन दिखाई दी। जब उसने अपनी आई खोली, अगले ही पल उसके चेहरे के भाव अवर्णनीय रूप से अजीब थे। बकवास। उन्होंने महसूस किया कि ब्रह्मांड में एक विरोधाभास है। द्रव्यमान के संरक्षण के नियम को एक अगोस्ट पूर्व चुनौती का सामना करना पड़ा। कोक के इस कैन को समझाने के लिए वो मॉडर्न भौतिकी के सिद्धांतों का यूज कैसे करेगा? राहुल नहीं जानता है। हो सकता है कि उसे समझने के लिए हाईटेक में लेवल 10 से ऊपर होना पड़े। बहरहाल कोक की कैन देखकर फाइनली उन्हें यकीन हो ही गया। ये प्रणाली उनकी कल्पना का हिस्सा नहीं है, ये का है वो भौतिक संसार को अपने मस्तिष्क से प्रभावित कर सकता है। उसे फिलहाल बकवास के बारे में नहीं सोचना चाहिए। राहुल ने कैन को खोला, एक बड़ा घूंट लिया और बाद में सांस छोड़ी। आह, भले ही सिस्टम ने इसे कचरा पुरस्कार के रूप में वर्गीकृत किया, कोक के स्वाद ने उसे अवाक कर दिया। राहुल को आमतौर पर सोडा पीना पसंद नहीं था, लेकिन फिर भी वो उससे अपने होंठ चाटता है। भविष्य कोक का एक ब्रांड है जिसे फ्यूचर कहा जाता है। जो भी हो, कौन परवाह करता है। राहुल ने अपना सिर हिलाया और कैन को कूड़ेदान में फेंक दिया। उसने बार बार कैन की जांच की थी, लेकिन वो सिर्फ एक सामान्य एल्यूमिनियम कैन है। इस तथ्य के अलावा कि यह लोगों को संतुष्ट कर सकता है, इसके बारे में कुछ भी हाईटेक नहीं है, यहाँ तक कि डिजाइन और पैकेजिंग में विंटेज और रेट्रो का अनुभव है। कैन के लिए एकमात्र गंतव्य रिसाइकलिंग प्लांट है। राहुल बास्केटबॉल कोर्ट के पास पानी के नल पर अपना चेहरा धोने गया। वो वापस छाया में बैठ गया और सिस्टम स्पेस में फिर से प्रवेश कर गया। यह उनका आखिरी लकी ड्रॉ टिकट था और उन्होंने एक गहरी सांस ली। ज्वारी की तरह बटन दबाते ही उसकी आंखें लाल हो गईं। चलिए चलते हैं। विराम। तीर स्लो होने लगा और राहुल का दिल उसके गले में धड़क रहा है। जब तीर रुक गया तो राहुल के दिल की धड़कन भी रुक गई। बधाई हो, आपने ब्लूप्रिंट जीत लिया। राहुल परमानंद है। यह सब इसलिए था क्योंकि उसने अपना चेहरा धोया था। यहां तक कि केवल पांच प्रतिशत पॉसिबिलिटी के साथ वह भाग्य ऐड होने में कामयाब रहे और जीत गए। ब्लूप्रिंट प्रदान किया गया। मेरसेन प्राइम नंबर वितरण के लिए सूत्र और प्रमाण। राहुल दंग रह गया। डब्ल्यू टी एफ चैप्टर सिक्स, एक प्रमाण प्रश्न का उत्तर।
Translator, Raj studio creator, Raj studio अनुवाद एक मैथमेटिक्स प्रमुख के रूप में, राहुल स्पष्ट रूप से मेरसेन अभाज्य संख्याओं से परिचित थे। बेशक, मेरसेन अभाज्य संख्याओं के बारे में बात करते टाइम एक प्रसिद्ध इंडिया मैथमेटिक्स का उल्लेख करना होगा। उन्नीस सौ बानवे में उन्होंने Mersenne prime number distribution formula प्रकाशित किया और उनका पेपर मेरसेन प्राइम नंबरों के लिए एक समीकरण को चित्रित करने में एबल है, इसे तब प्रसिद्ध रूप से झोउ का सन्निकटन नाम दिया गया है। इससे पहले ब्रिटिश मैथमेटिक्स ज्ञ विलियम शैंक्स, फ्रांसीसी मैथमेटिक्स ज्ञ टार्टागिया, जर्मन मैथमेटिक्स ज्ञ लुडस, भारतीय मैथमेटिक्स ज्ञ रामानुजन और M M I L E S H mathematics ज्ञ गिल्ली सभी ने इस प्रॉब्लम पर अनुमान लगाया है। यद्यपि उनका एक सामान्य विषय है जो समीकरण का सन्निकटन है, सटीक उत्तर के लिए उनके शोध की निकटता असंतोषिंग है। झो का सन्निकटन सूत्र बहुत सरल है, cup two caret two caret n less than p less than two caret two caret n जोड़ वन पी में टू कैरेट एन जोड़ वन माइनस एक अभाज्य संख्याएँ हैं। सरल है ना? कोई भी ऐसा कर सकता है, है ना? हालाँकि समीकरण सीधा या अस्वीकृत नहीं हुआ है। ये सबसे प्रसिद्ध मैथमेटिक्स या प्रॉब्लमों में से एक बन गई थी और ट्वेंटी ईयर से मैथमेटिक्स समुदाय को परेशान कर रही है। ये रीमैन के अनुमान जैसा है, भले ही यह साबित नहीं हो सका, लेकिन इसने लोगों को इसका इस्तेमाल करने से नहीं रोका। बेशक, भले ही मर्सेन प्राइम्स खोजने के लिए कंप्यूटर का यूज करने का एक सटीक तरीका है, फिर भी यह एक आसान काम नहीं है। आज तक केवल चौवालीस मर्सेन प्राइम्स की खोज की गई है। क्या मर्सेन प्राइम्स का कोई यूज था? यह इम्पॉसिबल लग रहा है। कड़ाई से बोलते हुए, आरएसए एल्गोरिथम का यूज करते हुए, हर बार जब कोई ऑनलाइन लेन देन होता है तो आपको पासवर्ड में छिपे हुए अघुलनशील अभाज्य संख्याओं को धन्यवाद देना होगा। इसी टाइम कंप्यूटर के प्रदर्शन का परीक्षण करने के लिए बड़ी अभाज्य संख्याओं का भी यूज किया गया है। उदाहरण के लिए, इंटेल ने बग्स के लिए चिप्स का परीक्षण करने के लिए जीआईएमपीएस एप्लीकेशन का यूज किया। वैसे भी इस बात पर बहस करना कि क्या मैथमेटिक्स उसे आई है अर्थहीन है। बहुत बार मैथमेटिक्स ज्ञों को प्रेरित करने वाले ड्राइव खोज का मुद्रीकरण करने में नहीं थे, बल्कि केवल इसलिए कि प्रॉब्लम है। दिन के अंत में मनुष्य विशुद्ध रूप से अल्पकालिक प्रॉफिट को नहीं देख सकते थे, लेकिन उन्हें दीर्घकालिक प्रॉफिट को भी देखना है। हालाँकि राहुल सच में तैयार नहीं है, उन्होंने भविष्य की परवाह नहीं की, वो अब प्रॉफिट चाहता था। इसके अलावा ये झोउ का सन्निकटन प्रमाण क्यों था, रीमैन का अनुमान क्यों नहीं, या निचले लेवल के बच का अनुमान भी ठीक रहेगा। अकादमिक मूल्य को एक तरफ रख दे तो बच का अनुमान पुरस्कार पहले से ही दस लाख में M I L E S H dollar है। पुरस्कार राशि प्रसिद्ध टेक्सास बैंकर बच ने खुद दी है। जहाँ तक झोउ के सन्निकटन की बात है, बहुत सारे लोग थे जो इसे साबित करने का कोशिश कर रहे थे। हालाँकि इसे हल करने पर कोई पुरस्कार राशि संलग्न नहीं है। एक घर के मालिक होने का एक संभावित मौका बस उड़ गया और राहुल अब इतना अच्छा महसूस नहीं कर रहा है। हालाँकि उसे उजले पक्ष को देखना चाहिए। भले ही यह केवल झोउ का सन्निकटन है, यह साबित करना अभी भी उसे मैथमेटिक्स या दुनिया में कुछ प्रतिष्ठा दिलाएगा। हालाँकि इस खोज से जुड़ा कोई भौतिक पुरस्कार नहीं है, फिर भी हाई स्कूल उसके साथ अभद्र बिहेव नहीं करेगा। तीन साल की स्कॉलरशिप की गारंटी दी जाए। रैमसे के प्रमेय को साबित करने वाला दूसरा सबसे अच्छा उदाहरण है। जाहिर तौर पर नानजिंग हाई स्कूल ने उन्हें एक मिलियन डॉलर दिए, जिनमें से आधे का यूज उनके शोध के लिए धन के रूप में किया गया, जबकि अन्य आधे को उनके रहने के खर्च के लिए। मुंबई हाई स्कूल देश में शीर्ष दस में शामिल है। भले ही उनका मैथमेटिक्स डिपार्टमेंट एक्सपेक्टेशन कृत कमजोर है, मुंबई हाई स्कूल को अभी भी नानकिंग के निचले रैंक वाले हाई स्कूल से अधिक पैसा देना चाहिए, है ना? इसके बारे में सोचने के बाद राहुल को थोड़ा अच्छा लगा।
वो शांत हो गया और उपपत्ति प्रमेय को देखने लगा। ये कचरा श्रेणी के कोख से अलग है झोउ के सन्निकटन प्रमाण को ब्लूप्रिंट के तहत वर्गीकृत किया गया है। ये कागज़ पर या डिजिटल फ़ाइल के रूप में मुद्रित नहीं है। जब वह इसे पढ़ना चाहता है तो उसे बस इसके बारे में सोचना होता था और उसके मस्तिष्क में सभी प्रमाण चरण एक्सप्रेस हो जाते थे। मैं इसे बिल्कुल नहीं समझ सकता। मुझे लगता है कि इस प्रमाण को समझने के लिए मुझे काफ़ी टाइम देना होगा। राहुल ने सोचा कि कैसे वो सबूत के चरणों को सफलतापूर्वक निकालेगा। सबसे पहले, इसे याद करने से कोई फ़ायदा नहीं हुआ क्योंकि उन्हें इसे समझना है। दूसरे, उन्हें खुद को जीनियस के रूप में पेश करना है। भले ही, अगर कोई झोउ के सन्निकटन जैसे एडवांस या प्रश्न को हल कर सकता है तो उसे कम से कम हाई स्कूल मैथमेटिक्स में पूर्ण पॉइंट हासिल करने में एबल होने की ज़रूरत होगी, है ना? यहाँ तक कि अगर कोई गलती से एक पॉइंट खो देता है, तब भी उसे 99 पॉइंट हासिल करने की ज़रूरत होगी। राहुल इसके बारे में बहुत चिंतित नहीं है। मैथमेटिक्स या एनालाइज और उन्नत बीज मैथमेटिक्स सीखने में उसे केवल दो दिन लगे। व्याख्याता जानबूझकर स्टूडेंट को बरगलाएँगे नहीं, वे केवल वही टेस्ट करेंगे जो सिलेबस में है। सब कुछ पहले से ही सुरक्षित था। राहुल ने गर्मियों की छुट्टियों के बाद झोउ के सन्निकटन प्रमाण को पेश करने की योजना बनाई। अगले दो महीनों में अपने प्रॉफिट को अधिकतम करने के लिए वो खुद को एक सच्चे जीनियस बनाने की कोशिश करेगा। उसे मैथमेटिक्स की प्रॉब्लमों पर चर्चा करने के लिए शिक्षकों को खोजना होगा। लेवल वन मैथमेटिक्स भी ज़रूरी है, समर स्कूल भी ज़रूरी है। उन्हें अपने मॉम डैड को भी बुलाना पड़ा क्योंकि यह उनकी अगली पारिवारिक ट्रैवल से पहले नया साल हो सकता है। अपना पुरस्कार पाने के बाद राहुल के दिमाग में एक सवाल आया। क्या ब्लूप्रिंट पुरस्कार विषय लेवल से संबंधित है? ये सवाल अहम है नहीं तो वह इतना बदकिस्मत क्यों था और उसे एक अजीब सा सबूत जवाब मिला। प्रथम पुरस्कार स्पेस युद्धपोत के विपरीत। सिद्धांत राहुल के सिर में अटक गया है, जितना अधिक उसने इसके बारे में सोचा, उतनी ही अधिक पॉसिबिलिटी प्रतीत हुई। विषय लेवल की रैंकिंग एक प्राथमिकता है। अन्य विषयों के लेवल वन की सीमा को अनलॉक करने के लिए मुझे मैथमेटिक्स लेवल वन यथा जल्द हासिल करना चाहिए। इससे पहले, क्या मुझे अपना लकी ड्रॉ टिकट बचा लेना चाहिए? लेकिन अगर मैं लकी ड्रॉ टिकट का यूज़ नहीं करता तो मैं मिशन सूची को ताज़ा नहीं कर सकता। लकी ड्रॉ के टिकटों की जमाखोरी करना यथार्थवादी नहीं है। उन्हें स्पष्ट रूप से याद था कि मिशन पुरस्कार मिलने के बाद मिशन सूची ग्रे हो गई है। उनके लकी ड्रॉ टिकटों का यूज़ करने के बाद ही मिशन सूची फिर से चयन योग्य हो गई। जानने का एकमात्र तरीका अधिक लकी ड्रॉ में प्रवेश करना है। अगर अगले लगातार पुरस्कार सभी प्रूफ उत्तर थे तो उनका सिद्धांत सही होगा। वैसे भी उसे नए मिशन लेने में एबल होना चाहिए। यह क्या हो जाएगा? राहुल सोचने लगा। ओपन मिशन सूची। उसके सामने एक अर्ध पारदर्शी स्क्रीन दिखाई दी। मिशन एक, आलसी से प्रॉफिट उठाने की कला विवरण। आलसी से प्रॉफिट उठाना भी कला का एक रूप है। अगर आप आलसी होकर धन कमा सकते हैं तो आपको मेहनत करने की क्या ज़रूरत होगी? जरूरतें, भाषा की कला का यूज़ करें और एक मिलियन डॉलर की साइंस अनुसंधान परियोजना में अपना नाम दर्ज कराएँ। अधिकतम योग्यता हासिल करने के लिए यथासंभव कम कोशिश करें। आलसी बनने की कोशिश करो, युवा। इनाम, विषय अनुभव बिंदु, अनुसंधान परियोजना प्रकार द्वारा निर्धारित विषय, अनुभव बिंदुओं की मात्रा अनुसंधान परियोजना निधि के साथ सकारात्मक रूप से सहसंबद्ध है, यूज़ किए गए कोशिश की मात्रा के साथ नकारात्मक रूप से सहसंबद्ध है, एक लकी ड्रॉ टिकट, सौ प्रतिशत कचरा। मिशन दो, मौलिक स्किल का अभ्यास करें। विवरण, रोम एक दिन में नहीं बना है, न ही साइंस की गगनचुंबी इमारत है।
जरूरतें 200 हाई स्कूल लेवल के भौतिकी अभ्यास प्रश्नों को हल करें, प्रश्न सिस्टम द्वारा प्रदान किए जाते हैं और यूजकर्ता के वर्तमान ज्ञान के संबंध में बनाए जाते हैं। पुरस्कार, प्रश्न हार्ड लेवल एक्स टू, पचास सामान्य point, item, immersive learning hours, type, special, effect, 24 घंटे, एक वैध टाइम सीमा के भीतर, किताबें पढ़ते टाइम इमर्सिव लर्निंग को एबल किया जाता है, ज्ञान की स्थायी महारत हासिल की जाती है। मिशन तीन, अकादमिक थीसिस से शुरू होता है। व्याख्या, शोध प्रबंध शिक्षा जगत की रीढ़ है। एक शिक्षाविद जो थीसिस लिख सकता है वो सफल नहीं हो सकता है, लेकिन एक शिक्षाविद जो थीसिस नहीं लिख सकता वो निश्चित रूप से सफल नहीं होगा। इस बारे में सिस्टम से बहस न करें। सिस्टम निश्चित रूप से सही है। एक वैज्ञानिक थीसिस प्रकाशित करें और अपना अकादमिक करियर शुरू करें। जरूरतें, एक वैज्ञानिक थीसिस प्रकाशित करें। पुरस्कार, विषय अनुभव पॉइंट, न्यूनतम 100 पॉइंटों के साथ थीसिस मूल्य द्वारा निर्धारित 200 सामान्य बिंदु, एक लकी ड्रॉ टिकट, पचानवे प्रतिशत कचरा, 5% नमूने। आखिरी मिशन को पढ़ने के बाद राहुल की अजीब एक्सप्रेशन है। अनुभव बिंदु थीसिस मूल्य द्वारा निर्धारित किए गए थे। अगर वो अपने झोऊ के सन्निकटन प्रमाण को वैज्ञानिक पत्रिका में प्रस्तुत करता है तो उसे शायद बहुत सारे अनुभव पॉइंट मिलेंगे। ये काफी लुभावना था। चैप्टर सेवन, एक टैलेंटेड स्टूडेंट की तुलना में बाकी सभी कचरा है। Translator, Raj studio creator, Raj studio अनुवाद अंत में तर्क ने लालच पर विजय हासिल की। राहुल ने अपने अक विचार को दूर कर दिया। एक वैज्ञानिक पत्रिका में प्रकाशित एक नए व्यक्ति के बारे में कुछ खास नहीं है उल्लेख नहीं करने के लिए। इंडिया मैथमेटिक्स या पत्रिकाओं में बहुत सारे पेपर सबब थे। जब तक किसी की अंग्रेजी अच्छी है तब तक कोई व्यक्ति शायद सबब काम के साथ भी अपना रास्ता निकाल सकता है। इस प्रकार के छद्म बहेव को एक ऐसे व्यक्ति द्वारा उजागर किया गया था जिसने पत्रिकाओं को हीनता से प्लेस दिया है। पहले नंबर पर अप्लाइड मैथमेटिक्स एएमसी था क्योंकि यह सबब काम प्रकाशित करने के लिए बदनाम है। अकेले शंघाई हाई स्कूल ने केवल चार में सैकड़ों एएमसी शोध प्रकाशित किए। किसी के लिए एक ईयर में बीस सबब थीसिस प्रकाशित करना कोई असामान्य बात नहीं है। थीसिस की अकादमिक अखंडता की रक्षा के लिए कुछ पुराने जमाने के जर्नल अक्सर वार्षिक प्रकाशित थीसिस को सौ या उससे कम तक सीमित कर देते थे। हालाँकि इस मॉन्स्टर पत्रिका ने परवाह नहीं की। इसने हर साल एक हजार से अधिक थीसिस प्रकाशित की। अतिव्यापी अनुनाद की घटना के साथ मिलकर यह प्रभाव कारक बहुत तेजी से बढ़ा। नकली सहकर्मी समीक्षा की प्रचुर मात्रा के कारण एक संपादकीय बोर्ड ने सौ से अधिक शोध प्रकाशित किए। राहुल अन्य पत्रिकाओं में प्रकाशन के बारे में अनिश्चित था, लेकिन एएमसी के लिए वो इसके बारे में आश्वस्त या अहंकारी हो सकता है। किसी भी तरह उसे लगा जैसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। हालाँकि यह मुश्किल होगा अगर वह झोऊ के सन्निकटन को वैज्ञानिक पत्रिका में प्रकाशित करना चाहता है। प्रॉब्लम स्वीकृत होने की नहीं थी क्योंकि वह आसानी से स्वीकृत हो सकता है। अहम पहलू यह था कि क्या एक्सेप्ट किए जाने के बाद वह इस पद पर बने रह सकते थे। फाइनली राहुल ने फिर भी तीसरे मिशन को चुना। उसने झोऊ के सन्निकटन का यूज करने की योजना नहीं बनाई है। इसके बजाय उसने मिशन को पूरा करने के लिए एक नकली थीसिस लिखने की योजना बनाई। उन्नत मैथमेटिक्स और मैथमेटिक्स या एनालाइज का उनका वर्तमान ज्ञान एक मास्टर के स्टूडेंट के बराबर है। अगर वो अपने लेवल चार अंग्रेजी के साथ एक थीसिस लिखना चाहता है तो उसे केवल कुछ टेक्नोलॉजी शब्द सीखने पड़ते थे। यह ऐसा कुछ नहीं था जिसे शब्दकोश हल न कर सके। इसको तुलना में उसके पास पहले मिशन के लिए आवश्यक कनेक्शन या भावनात्मक बुद्धिमत्ता नहीं है।
दूसरे मिशन के लिए हाई स्कूल ने नए लोगों के लिए भौतिकी की क्लासरूम भी नहीं दी। उन्हें डर था कि सिस्टम हाई स्कूल लेवल के भौतिकी के प्रश्नों का उत्पादन करेगा और गॉड जाने ई का लेवल कितना कम होगा। इसके अलावा, उन्होंने अपने भौतिकी लेवल की बहुत अधिक परवाह नहीं की। उसे सच में अभी इसे सीखने की ज़रूरत नहीं है, ज़रूरत पड़ने पर वह इसे बाद में सीख सकता है। राहुल ने अपना मिशन चुनने के बाद अपनी पीठ की घास को थपथपाया और खड़ा हो गया। उसने कुछ संगीत लगाया और हॉस्टल की ओर चलने लगा। इतने लंबे टाइम तक दूर रहने के बाद लियू रूई अगर जल्दी वापस नहीं आती तो पागल हो जाती। वह आदमी अजीब है, वह काफ़ी उदार था, लेकिन जब पढ़ाई की बात आती थी तो वह इतना प्रतिस्पर्धी और स्वार्थी था कि लोग अवाक रह जाते थे। अगर आप उसके नोटों को देखते हैं और अगर आप उससे प्रश्न पूछते हैं तो वह सड़कों पर आपका पीछा करेगा। उनकी नज़र में ऐसा लगता था कि दुनिया में हर कोई उनका प्रतिस्पर्धी है। उन्होंने जिस चीज़ के लिए कोशिश किया वो किसी प्रकार की अकादमिक सफलता नहीं थी, बल्कि टैलेंटेड प्लेस हासिल करने के माध्यम से स्टूडेंट और शिक्षकों की तारीफ़ है। क्या इस प्रकार के व्यक्ति को जीनियस माना जा सकता है? राहुल ने ऐसा नहीं सोचा है, एक सच्चे जीनियस की नज़र में बाकी सब कचरा है। अगर आपने मेरे नोट्स देखे तो किसने परवाह की? क्या आप ध्रुव के सन्निकटन के बारे में जानते हैं? जब वो आपके सामने था तब आपको पता नहीं चलेगा कि वह क्या था। राहुल केवल एक व्यक्ति को एक सच्चे टैलेंट के गुणों के रूप में एग्जैक्ट करेगा। हाँ यह सही है, किसी को अंदाज़ा लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। वो अपने बारे में बात कर रहा है। जब उसने अपने हॉस्टल का दरवाज़ा खोला तो ठीक दस बज रहे थे। लियू रूई के हाथ में एक व्यायाम पुस्तक है, अन्य दो लोग वहाँ नहीं थे। वे शायद पड़ोस में ताश खेल रहे थे। शी शान वो उस प्रकार के व्यक्ति थे जो केवल क्लासरूम में सुनते थे, लेकिन परीक्षा अवधि के दौरान स्टडी के लिए जेडर से ज़्यादा टाइम आवंटित नहीं करते थे। हुआन गुआंगमिंग के लिए उन्हें कथित तौर पर स्टडी का देवता कहा जाता है, उसने क्लासरूम में नहीं सुनी। वो परीक्षा से पहले रट लेता था और फिर भी बहुत अच्छा करता है। राहुल ने अपना बैग टेबल पर फेंक दिया और दराज में अपने शावर कार्ड की तलाश करने लगा। इस टाइम लियो रूई ने अपने हाथों में व्यायाम की किताब रखी और राहुल की दिशा को देखा।
बड़ी, तुम इतनी मेहनत क्यों कर रहे हो? मुझे कड़ी मेहनत करनी है। मैंने आधे सेमेस्टर के लिए एक किताब को छुआ नहीं है। अगर मैं अभी शुरू नहीं करता तो बहुत देर हो जाएगी, राहुल ने कहा, इससे पहले कि उसने अपना तौलिया अपने कंधे पर फेंका और अपनी कुर्सी से खड़ा हो गया।
लियो रूई ने देखा कि राहुल स्नान करने वाला था और उसने पूछा, मैं इस प्रॉब्लम को हल नहीं कर सकता। क्या आप इसे मेरे लिए देख सकते हैं? ओह, ये शॉकिंग है, ऐसे सवाल थे जो लियो रूई भी नहीं कर सकती थी। मुझे इसे देखने दो। जब राहुल अपने हाथों से आगे बढ़ा, लियो रूई ने अपना चश्मा ठीक किया और अपनी व्यायाम पुस्तिका सौंप दी। उन्होंने गोलाकार प्रश्न की ओर इशारा किया और कहा, यह प्रश्न पथरी की प्रॉब्लम, ये हार्ड नहीं होना चाहिए। राहुल ने कहा। उसने सवाल पर नज़र डाली और शौक रह गया कि उसने इस तरह की प्रॉब्लम पहले कभी नहीं देखी है। वह उत्साहित है, नहाने की परवाह किसे थी। उसने अभ्यास पुस्तिका ली, वापस बैठ गया और ड्राफ्ट पेपर पर चित्र बनाने लगा। पहले, अगर लियू रूई इसे हल करने में एबल थे तो राहुल के पास कोई रास्ता नहीं है, वह नहीं जानता था कि क्यों, लेकिन अब उसके दिमाग में इम्पॉसिबल शब्द का एक टुकड़ा भी नहीं है। राहुल द्वारा इसे हल करने में कुछ टाइम लगाने के बाद लियू रूई ने थोड़ा आराम किया। जिस बेवकूफ़ को उसने चुपके से नीचे देखा, वो अभी भी एक बेवकूफ़ है, हालाँकि उसने नाटक किया, वो अभी भी एक मूर्ख है।
जहाँ तक सवाल का सवाल है, लियू रुई सा सी एच एच में इसे हल करने में आएबल थे। हालाँकि इसे हल करने के सटीक चरणों के साथ आधिकारिक उत्तर थे। राहुल से यह सवाल पूछने का कारण सा सी एच एच में मदद के लिए नहीं है, बल्कि वह केवल दुश्मन की जासूसी करना चाहता है।
फाइनली, अगर वो सच में मैथमेटिक्स की प्रॉब्लम के लिए मदद चाहता है तो वह राहुल जैसे बेवकूफ़ से मदद नहीं मांगेगा। लियो रूई यह सोच रहे थे और उन्होंने पूछा, क्या होगा अगर आपने पहले प्रश्न को कॉपी कर लिया? मैं पहले अगले प्रश्न पर आता हूँ। छिपा हुआ अर्थ यह था कि राहुल इसे हल करने का कोई तरीका नहीं है, इसलिए वो अपना टाइम बर्बाद नहीं करेगा। हालाँकि, राहुल की प्रतिक्रिया वो नहीं थी जिसकी लियो रूई ने एक्सपेक्टेशन की है। कोई ज़रूरत नहीं है, मैंने इसे सुलझा लिया। हल, इसे हल किया। लियो रूई की आँखें इतनी चौड़ी हो गई कि उनकी आँखें लगभग बाहर निकल आईं। हाँ, तुमने मुझे सुना, राहुल ने कहा। वह अपनी कलम घुमा रहे थे और उन्होंने ड्राफ्ट पेपर पर सूत्र की व्याख्या की, एक विशिष्ट दो चरणीय प्रॉब्लम। सबसे पहले, आप कार्टेशियन निर्देशांक को ध्रुवीय निर्देशांक में परिवर्तित करते हैं। धुरी समरूपता के कारण, आप आसानी से इस भाग को कॉट कैरेट टू एक्स में कम कर सकते हैं।
फिर सी एस एक्स दो एक्स के रूप में व्युत्पन्न की गणना करें। फिर मूल कार्य में वापस प्लेस करें। लियू रुई की रेटिना थोड़ी सिकुड़ गई। फाइनली उन्हें इस प्रॉब्लम को हल करने का अंतर्निहित तर्क समझ में आया। बाकी सब आसान था और उसे बस इसको गणना करनी है।
बाहर में जाओ, मैंने इस कदम के बारे में नहीं सोचा था। बिंगो, मैंने इसे सुलझा लिया, राहुल ने मुस्कराते हुए कहा। कभी कभी एक बच्चा भी दूसरों को सिखा सकता है। धन्यवाद, मुझे ड्राफ्ट पेपर उधार लेने दो, मैं इसका पता लगाने की कोशिश करूँगा। इसे लो और आपका स्वागत है, राहुल ने कहा और उदारतापूर्वक अपने हाथों को हिलाया और बाथरूम की ओर चलने लगा। लियू रूई ने राहुल का ड्राफ्ट पेपर लिया और वापस बैठ गए। उसने अपना चश्मा धक्का दिया और सवाल को देखा। वो भौचक्का रह गया और गहन चिंतन की मुद्रा में चला गया। भले ही टेक्नोलॉजी उनके लिए नई है, लेकिन इसे हल करने के चरण स्पष्ट रूप से लिखे गए थे। उसके ज्ञान से बाहर कुछ भी नहीं है, इसलिए राहुल के एक्सप्लेनेशन के बिना भी वो इसे आसानी से समझ सकता है। हालाँकि, एक बात वो समझने में असफल रहा कि राहुल ने इसे कैसे समझा। वह भी इतने कम टाइम में, हो सकता है कि उसने पहले इस प्रकार की प्रॉब्लम का सामना किया हो। लियो रूई ने सोचा कि यही एकमात्र पॉसिबिलिटी है, अन्य है वो कल्पना नहीं कर सकता था कि यह अंशकालिक काम करने वाला मूर्ख कैसे इस प्रॉब्लम को अपने जैसे टैलेंटेड व्यक्ति की तुलना में तेजी से हल कर सकता है। वो अभ्यास पुस्तिका के पीछे पलट गया। जब लियू रूई ने जवाबों को देखा तो वो जम गए। कोई रास्ता नहीं है, उत्तर सही है, लेकिन मुख्य बात यह नहीं है। मुख्य बिंदु यह है कि राहुल की विधि उत्तरों की तुलना में आसान है। उत्तरों ने कार्टेशियन निर्देशांक को ध्रुवीय निर्देशांक में परिवर्तित करने के बारे में नहीं सोचा। इसके बजाय उत्तरों ने भागों द्वारा अभिन्न का यूज किया, जिसके परिणामस्वरूप बड़ी संख्या में गणनाएँ हुई। और यह एक तरीका था जिसके बारे में उसने सोचा था। ये कैसे संभव है? लियू रूई ने अपने होंठ काट लिए। उन्हें अचानक अपने लाइफ पर संदेह हुआ। चैप्टर एट, रैखिक ऑपरेटरों और रैखिक कार्यों का इष्टतम उल्टा सिद्धांत। Translator Raj studio creator Raj studio अनुवाद प्रणाली होने के बाद से राहुल ने महसूस किया कि उसका लाइफ अधिक संरचित हो गया है। हर सुबह वो अपना सेकंड हैंड लैपटॉप लेकर लाइब्रेरी की ओर निकल जाता है। जीने की इस शैली का उसने पहले कभी अनुभव नहीं किया है।
हमेशा की तरह उसी जगह पर बैठे, राहुल ने अपना लैपटॉप खोला और अपने चार्जर को दीवार के आउटलेट में लगा दिया। वर्ड दस्तावेज़ पर बड़े शब्दों की एक पंक्ति टाइप करने से पहले उन्होंने कुछ टाइम के लिए विचार किया।
रैखिक ऑपरेटरों और रैखिक कार्यों का इष्टतम उल्टा सिद्धांत। सारांश, पूर्ण और आंशिक जानकारी दिए जाने पर रैखिक कार्यात्मक और रैखिक ऑपरेटरों की कुछ प्रकार की उल्टा प्रॉब्लम पर शोध किया। इष्टतम उल्टा सिद्धांत के बुनियादी परिणामों का परिचय दिया, विशेष रूप से इष्टतम निर्माण विधि का निर्माण। राहुल ने इस प्रॉब्लम के बारे में लेवल पर लेटते हुए अपने नोट्स पढ़ते हुए सोचा, जब उनके mathematics analyse professor professor Tang ने फूरियर व्युत्क्रम सूत्र के बारे में बात की तो उन्होंने संक्षेप में इसका उल्लेख किया। ये कुछ अलोकप्रिय लेकिन अभी भी अत्याधुनिक एरियाओं में से एक है। राहुल ने कुछ सूचनाओं को ऑनलाइन मिलाया और इस प्रश्न का मसौदा तैयार किया। इस प्रॉब्लम को कैसे हल किया जाए? हम अपने स्किल लेवल के साथ, ऐसा कोई तरीका नहीं था जिससे वह इसे हल कर सके, इसलिए उन्हें कुछ अपरंपरागत साधनों का यूज़ करना पड़ा। अगर वो सही ढंग से याद करता है तो मॉडर्न टेक्नोलॉजी प्रॉब्लमों को हल करने के लिए उच्च टेक्नोलॉजी प्रणाली के सामान्य बिंदुओं का यूज़ किया जा सकता है। उन्होंने रीमैन के अनुमान को हल करने की कोशिश की, लेकिन सिस्टम ने कोई जवाब नहीं दिया। उसने सोचा कि प्रश्न उसके मैथमेटिक्स या लेवल से ऊपर होना चाहिए या आवश्यक सामान्य बिंदु एक अत्यधिक उच्च संख्या थी जो उसके पास नहीं है। इस लेवल की ई के लिए निश्चित रूप से सिस्टम प्रतिक्रिया देगा। राहुल ने इस बारे में सोचा। जैसे ही उन्होंने कंप्यूटर स्क्रीन पर ध्यान केंद्रित किया, उन्होंने सोचना शुरू किया, सिस्टम सिस्टम सिस्टम। हम, ऐसा लग रहा था कि कोई प्रतिक्रिया नहीं हुई। क्या अचानक एक गर्म हवा का कर्ट उसकी पीठ से उसके सिर के ऊपर तक उड़ गया। राहुल को लगा कि उसका दिमाग गर्म हो रहा है। इसके तुरंत बाद एक पान ध्वनि बंद हो गई। जानकारी का एक विशाल प्रवाह ज्ञान के समुद्र की तरह खुल गया। इसके बाद उनकी आँखों के सामने पाठ की पंक्तियाँ तैरने लगी। पैंसठ सामान्य बिंदुओं का इस्तेमाल किया। वर्तमान में शून्य के मैथमेटिक्स या लेवल के आधार पर एक इष्टतम समाधान तैयार कर रहा है। उसे कोई असुविधा महसूस नहीं हुई, बल्कि आनंद की अनुभव हुई। जिस तरह राहुल सोच रहा था कि क्या वो सपने में है, वह जाग गया। राहुल ने व्हाइट कंप्यूटर स्क्रीन को देखा, फिर उसने उत्साह के संकेत के साथ गुनगुनाने से पहले अपने हाथों और कीबोर्ड को देखा। हल करे, इसे हल करें। ये सच में इसे हल किया? अगर वो लाइब्रेरी में नहीं होता तो ज़ोर ज़ोर से चीयर करने लगता। ठीक उसी तरह जब वो जो का सन्निकटन हासिल कर रहा है, पूरे प्रश्न के मूल प्रमेय उसके सिर में लोहे के टुकड़े की तरह गाड़ दिए गए थे। कदमों से लेकर जवाबों तक, हर पॉइंट, हर प्रतीक, यहाँ तक कि हर पूर्ण विराम उसके दिमाग में है, ये सब इतना संक्षिप्त और मैथमेटिक्स की सुंदरता से भरा हुआ है। केवल नकारात्मक पक्ष यह था कि इस प्रकार की सुंदरता बहुत सारगर्भित है, उन्हें इसके अर्थ को समृद्ध करने और इसे थीसिस में बदलने के लिए भाषा का यूज करने की जरूरत है। एक थीसिस जिसे दूसरों द्वारा समझा जा सकता है। सोचते हुए राहुल हाई टेक सिस्टम के पीछे के अर्थ को समझने लगा। हालाँकि वो इस सब के बारे में उलझन में है। अचानक एक बॉल पॉइंट पेन ने हल्के से उसकी बांह पर हाथ फेरा। ओम स्टूडेंट चेन यूशान ने लाल चेहरे के साथ कहा। शर्मिंदा होकर उसने पूछा, क्या मैं आपसे मैथमेटिक्स का एक और सवाल पूछ सकती हूँ? मूल रूप से वो उससे पूछना नहीं चाहती है, हालाँकि उसने अपने आसपास के सभी लोगों से पूछा था और कोई भी इसे हल नहीं कर सका। उसने हार में अपना सिर नीचे कर लिया। चेन यूशान ने उसे सहन करना चुना और उस अपमान को भूलने का फैसला किया जो राहुल ने पहले उसके कारण किया है।
राहुल ने अपना मुँह खोला और कहा, ठीक है, मेरे लिए सवाल लाओ। चेन यूशान ने एक सांस ली और चुपचाप अपनी कुर्सी राहुल के बगल में सरका दी। राहुल ने प्रश्न को संक्षेप में देखा और देखा कि यह उस प्रश्न से कहीं अधिक हार्ड था जो उसने दूसरे दिन उससे पूछा है। यह लगभग उसी लेवल का था जैसा लियू रुई ने उससे पूछा है। हालाँकि यह हार्ड हो सकता है, यह केवल एक उन्नत बीज मैथमेटिक्स प्रश्न है उसके लिए, जब तक यह एक अभ्यास पुस्तिका से प्रश्न है, वो निश्चित रूप से इसे हल कर सकता है। राहुल ने एक पेन लिया और ड्राफ्ट पेपर पर लिखना शुरू किया। जब राहुल सवाल कर रहा है, चेन यूशान ने चुपके से उसके चेहरे को देखा। हालाँकि इस लड़के का व्यक्तित्व अनपेक्षित है, लेकिन उसका ध्यान आकर्षित करने वाला रूप शॉकिंग रूप से आकर्षक है। राहुल के प्रश्न को हल करने के लिए इंतज़ार करते हुए चेन यूशान ऊब गई है। उसने अचानक अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर वर्ड डॉक्यूमेंट देखा। उसने धीरे से पूछा, स्टूडेंट, क्या आप स्नातक परियोजना कर रहे हैं? ये पहले से ही जून था और उसने अभी भी स्नातक परियोजना पूरी नहीं की है क्या? टैलेंटेड है। राहुल ने उत्तर दिया, नहीं, यह मेरी थीसिस है, मैं इसे वैज्ञानिक पत्रिका में जमा कर रहा हूँ। ये सुनकर चेन यूशान उसके लिए सम्मान से भर गया। हे गॉड, मैं एक गॉड से मिला, मैंने नोटिस भी नहीं किया, वो इतना जवान दिखता है, वो पीएचडी का स्टूडेंट कैसे है? साथ ही, इस पीएचडी स्टूडेंट ने पहले ही सेमेस्टर के दौरान वैज्ञानिक पत्रिका में जमा करना शुरू कर दिया है प्रभाव एड। आराधना से भरे हुए चेन यूशान ने पूछा, है तुम किसमें प्रमुख हो? प्रश्न को हल करने की कोशिश करते टाइम राहुल के चेहरे पर एक निर्विकार चेहरा है। जब उसने उसकी बात सुनी तो वो मुस्कुराने लगा, ओह, मैथमेटिक्स। मैथमेटिक्स प्रमुख, यीशु मसीह, कोई भी जो मैथमेटिक्स पढ़ सकता है वो गॉड है, चेन यूशान ने कहा। उसकी पूजा पहले से भी अधिक सच्ची है। वो बिज़नेस स्कूल में है, उसने अपने अन्य विषयों में बहुत अच्छा किया और एकमात्र विषय जिसे लेकर वो चिंतित थी वो मैथमेटिक्स है। वो चौथे साल में जाने वाली है। स्नातकोत्तर परीक्षाओं का अत्यधिक दबाव उसके सामने है जिसने उसे अपनी पढ़ाई कंटिन्यू रखने के बारे में चिंतित कर दिया। उसे हल कर लिया। मैंने कागज पर विचार प्रक्रिया और कदम लिखे। अगर आप इसे थोड़ी देर के लिए देखते हैं तो आपको इसे समझने में एबल होना चाहिए, राहुल ने कहा। उन्होंने चेन यूशान के बगल में ड्राफ्ट पेपर फेंक दिया और धीरे से कहा, मैथमेटिक्स आंशिक रूप से टैलेंट से प्रेरित है और आंशिक रूप से कड़ी मेहनत से प्रेरित है। यह अन्य मात्रात्मक विषयों से भिन्न है। दूसरों को समझाने से आप इसे नहीं समझ पाएँगे। आखिर यह पुस्तकालय है, यह चर्चा के लिए अनुपयुक्त है। शांत बातचीत ठीक है, लेकिन अगर वे बात करते रहे तो लोग नाराज होने लगेंगे। इसलिए राहुल ने बातचीत बंद कर दी और इस लड़की को आवश्यक संसाधन दिए ताकि वो खुद इसका पता लगा सके। चेन यूशान ने उसे धीरे से धन्यवाद दिया और ड्राफ्ट पेपर ले लिया। उसने फिर अपना फोन निकाला और धीरे से अनुरोध किया, ओम स्टूडेंट, क्या मुझे आपका वीचैट मिल सकता है? मैं अभी भी आपसे पूछना चाहता हूं कि क्या मैं एक सवाल पर फंस गया हूं? कोई बात नहीं, राहुल ने कहा। उसने ज्यादा नहीं सोचा और अपना भद्दा शाओमी फोन निकाल लिया ताकि लड़की अपना क्यूआर कोड स्कैन कर सके। धन्यवाद, मैं अगली बार आपके लिए खाना खरीदूंगा, चेन यूशान ने कहा। वह शर्मा गई और उसे फिर से धन्यवाद दिया। उसने फिर अपनी कुर्सी वापस ले ली और हार्ड स्टडी करना कंटिन्यू रखा। अचानक राहुल को एहसास का क्षण आया। वो एक गलतफहमी दूर करना भूल गए। वो स्नातक का स्टूडेंट नहीं है, वो सिर्फ एक फ्रेशमैन है। हालांकि वो कुछ महीनों में द्वितीय ईयर का हो जाएगा। अगर वो विशेष रूप से इसे स्पष्ट करने के लिए उसके पीछे जाता तो यह थोड़ा जुनूनी और अजीब लगता। अगली बार मौका मिलने पर उन्हें इस गलतफहमी को स्पष्ट करना होगा।
उसने अपना सिर हिलाया और विचार को अपने दिमाग के पिछले हिस्से में डाल दिया। उसकी आई स्क्रीन पर टकटकी लगाए रहती है जबकि उसकी उंगलियाँ कीबोर्ड पर हल्के से टैप कर रही होती हैं। उन्होंने अपनी थीसिस लिखने पर ध्यान देना शुरू किया। हालाँकि प्रणाली ने ज़ीरो लेवल के मैथमेटिक्स के आधार पर उत्तर दिया, लेकिन एक पहलू था जिसके बारे में राहुल निश्चित है, इसे हल करने का यह तरीका निश्चित रूप से उनके वर्तमान ज्ञान से नहीं आया है, बल्कि यह सिस्टम के ज्ञान के डेटाबेस से आया है। अपनी थीसिस लिखते टाइम राहुल अपनी नोटबुक में नोट्स भी लिख रहा है। उसने उन हिस्सों को सूचीबद्ध किया जिन्हें वह समझ नहीं पाया था और चरणों पर एक प्रश्न चिन्ह लिख दिया था जिसके बारे में उसे अभी भी संदेह है। जब दूसरे लोग थीसिस लिखते थे तो ऐसा लगता था जैसे वे स्पंज से पानी निचोड़ रहे हों। राहुल के लिए यह स्पंज में पानी डालने जैसा है, यह आउटपुट नहीं है, यह इनपुट है। राहुल पूरे दिन पुस्तकालय में है, यहाँ तक उनका लंच भी नाश्ते से बचा हुआ बाव है। उसने अपनी स्क्रीन पर हज़ारों शब्दों को देखा और अपनी नोटबुक पर नोट्स के दो पूरे पन्ने देखे। वह अपनी कुर्सी पर वापस लेट गया और फैला। अब मुझे बस इतना करना है कि अपनी नोटबुक के हिस्सों को समझना है। अगर मैं कर सकता हूँ तो मैं इसे स्वयं समझ लूँगा, नहीं तो मैं सिर्फ़ शिक्षक से पूछूँगा। थीसिस के उन हिस्सों के लिए भी जो गड़बड़ है, मुझे उन्हें सुव्यवस्थित करना चाहिए। मैं उन कदमों के लिए ऑनलाइन कुछ शोध करूँगा जो पहले से ही अन्य शोधों द्वारा सिद्ध है। उसके बाद मैं केवल प्रमाण को हटा सकता हूँ और संदर्भ को लेबल कर सकता हूँ। आखिरी कदम इसे दोबारा जांचना है, मेरे लिए एक बड़ी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। फाइनली मैंने हर शब्द व्यक्तिगत रूप से लिखा है। टेक्नोलॉजी रूप से सिस्टम ने इसे लिखा है, लेकिन यह वही है। देर हो रही थी और उसका पेट गड़गड़ाने लगा। राहुल अपनी कुर्सी से उठ खड़ा हुआ और पुस्तकालय से बाहर निकलने लगा। क्या मुझे फिर से चावल पर बारबेक्यू खाना चाहिए या करी खाओ? अपना रात का खाना समाप्त करने के बाद वे प्रोफेसर टेन के कार्यालय जाते और जाते। अगर उसने इसे सही ढंग से याद किया तो उसे अभी चौथे साल की क्लासरूम ड्यूटी पर होना चाहिए। ठीक है, मैं उस पर फैसला करूँगा। चैप्टर नाइन, क्या मैंने हाई स्कूल में भी स्टडी किया था? Translator Raj studio creator Raj studio अनुवाद परामर्श कक्ष में एक भी सीट खाली नहीं है। स्नातक प्रवेश परीक्षा की तैयारी कर रहे तृतीय ईयर के सभी स्टूडेंट पढ़ाई पर ध्यान दे रहे थे। व्याख्यानमाला के बगल में यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई के मैथमेटिक्स डिपार्टमेंट के प्रोफेसर तांग जीवेई बैठे थे। उसने अखबार को अपने हाथ में नीचे कर लिया और ड्राफ्ट पेपर पर प्रश्न को ध्यान से देखने लगा। उसका दाहिना हाथ बार बार पेन कवर को घुमा रहा है। राहुल उसके बगल में खड़ा है। वह स्पष्ट रूप से समझ गया था कि इस छोटे से इशारे का मतलब था कि वह अपनी गहरी सोच की अवस्था में है। आपको यह प्रश्न कहाँ से मिला? लंबे टाइम तक ड्राफ्ट पेपर को देखने के बाद अचानक तांग जीवेई से पूछा। पाठ्यपुस्तक में फूरियर श्रृंखला का उल्लेख है, इसलिए मैं संबंधित सामग्री खोजने के लिए पुस्तकालय गया। मुझे फूरियर व्युत्क्रम प्रमेय के वेरिएंट और वेरिएंट के लिए कुछ एप्लीकेशन मिले। मैंने उन्हें निकालने की कोशिश की और इस एक कदम पर अटक गया, राहुल ने क्षमाप्रार्थी मुस्कान के साथ कहा। उनके चेहरे के भाव कृतज्ञता से भरे हुए थे। टैंग जीवेई ने ड्राफ्ट पेपर पर वापस देखने से पहले एक सेकंड के लिए राहुल को देखा। उसने कलम का ढक्कन नीचे रखा और चाक का एक टुकड़ा उठा लिया। वह ब्लैकबोर्ड के पास गया और एक सेकंड के लिए रुका। उसके बाद उन्होंने हाथ बढ़ाया और ब्लैकबोर्ड पर प्रश्न का मसौदा तैयार करना शुरू कर दिया। राहुल ने ब्लैकबोर्ड को अत्यधिक ध्यान से देखा। शायद यह इसलिए था क्योंकि उसने पहले ही इस प्रकार के प्रश्नों पर अपना होमवर्क कर लिया है। उसने खुद को शिक्षक की स्पीड के साथ चलने में एबल पाया।
पोडियम पर चाक के शोर ने तीसरे ईयर के मैथमेटिक्स के स्टूडेंट का ध्यान आकर्षित किया जो पढ़ रहे थे। कभी कभी वे जल्दी से पीछे मुड़कर देखने से पहले ब्लैकबोर्ड पर लिखे फॉर्मूले को एकटक देखते और घूरते थे। ई एम एम एम, वे क्या लिख हैं? धीरे धीरे टाइम बीतता गया और उन्हें पता ही नहीं चला कि पूरा ब्लैकबोर्ड भर गया है। टैंग जीवेई ने ब्लैकबोर्ड के ऊपरी बाएँ कोने से निचले दाएँ कोने तक लिखा। उसने लिखना बंद कर दिया और पूछने से पहले राहुल को देखा, क्या आप इस हिस्से को समझते हैं? राहुल ने ब्लैकबोर्ड पर गौर से देखा और सिर हिलाया, मैं समझ गया। तांग जीवेई ने अपनी भौहें उठाए और पूछा, क्या तुम सच में समझ गए? राहुल ने कहा, मैं सा सी एच एच में इसे समझता हूँ। टैंग जीवेई ने ज़्यादा कुछ नहीं कहा और इरेजर से ब्लैकबोर्ड को पोंछना शुरू कर दिया। उसने चाक लिया और ब्लैकबोर्ड पर लिखना कंटिन्यू रखा। उसने राहुल के चरित्र के बारे में अपना निर्णय बदल दिया। उन्हें दो तरह के स्टूडेंट से नफरत है, वे स्टूडेंट जो उनसे ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट मांगते थे और नकली स्टूडेंट जो जानबूझकर उनसे बहुत हार्ड प्रश्न पूछते थे। विशेष रूप से उत्तरार्ध, क्योंकि यह विशुद्ध रूप से अपना टाइम बर्बाद करता है। स्पष्ट रूप से उन्हें मैथमेटिक्स में कोई इंटरेस्ट नहीं है, फिर भी उन्होंने ऐसा अभिनय किया जैसे वे शोध कर रहे हो। घिनौना, इस प्रकार के लोग केवल शिक्षकों के निकट आना चाहते थे। पढ़ाई की बात तो बिल्कुल ही भूल गए। टैंग जीवेई फिनिशक भागों को लिख रहा था और उसके पास कुछ ही पंक्तियाँ बची है, वह अचानक रुक गया और हँसते हुए पूछने से पहले राहुल को देखा, मैं यहाँ लिखना समाप्त करूँगा। आपको ठीक से समझने में एबल होना चाहिए। राहुल ने सिर हिलाया, मैं समझता हूँ। धन्यवाद, प्रोफेसर। चेन युशान आगे की पंक्ति की सीटों के कोने पर बैठ गया। वह पोडियम पर चुपके से दो लोगों को देख रही है, उसने समझे कि आगे और पीछे की बातचीत सुनी। समझा, उसके चेहरे पर एक उलझन भरा भाव लिखा हुआ है। आपका क्या मतलब है, समझे समझे। ये दोनों सा सी एच एच में क्या संचार कर रहे हैं? चेन युशान को एहसास हुआ कि अपनी काबिलियत से वो कभी भी उनकी बातचीत को समझ नहीं पाएगी। अचानक वह अपनी खुद की मैथमेटिक्स क्षमताओं के बारे में निराश महसूस करने लगी। हो सकता है मैं सा सी एच एच में सिर्फ़ एक बुरा स्टूडेंट हूँ। तांग जीवेई ने राहुल का जवाब सुना और हंस पड़ा। उसने सावधानी से चाक को वापस मेज पर रख दिया और बैठ गया। उसने अपना वैक्यूम फ्लास्क खोला और चाय पी। उसने फिर धीरे से कहा, क्या तुम सच में समझते हो? तो फिर आप कदमों को लिखकर पूरा क्यों नहीं कर लेते? समझना, मेरे गधे, जब मैं लिख रहा है तब तुम एक गूँगे की तरह खड़े थे। आपने नोट्स भी नहीं लिए। अगर आप सा सी एच एच में इसे समझ गए हैं तो मैं यह प्याला खा लूँगा। राहुल ने तांग जीवेई की एक्सप्रेशन देखी और वह अचानक समझ गया। प्रोफेसर को संदेह हुआ कि क्या उसने सा सी एच एच में ध्यान दिया है। वह उसकी परीक्षा ले रहा था। राहुल को नहीं पता था कि उसे हंसना चाहिए या रोना चाहिए। गॉड के प्रति ईमानदार, मैं सच में समझ गया। वह भी नहीं जानता क्यों। जब प्रोफेसर टैंग ब्लैकबोर्ड पर हल कर रहे थे तो समीकरणों की पंक्तियाँ बहुत जानी पहचानी लगी। यह ऐसा था जैसे उसने उन्हें पहले देखा हो, लेकिन उसे याद नहीं आया कि कहाँ। शायद यह इसलिए था क्योंकि उसने ज्ञान के लिए सिस्टम के सामान्य बिंदुओं का आदान प्रदान किया और बाद में इस जानकारी को कवर किया। या इसलिए कि उनका खुद का मैथमेटिक्स अनुभव बढ़ा और इससे मैथमेटिक्स के प्रति उनका अंतर्ज्ञान बढ़ा। संक्षेप में, वह सा सी एच एच में इसे समझ गया। राहुल को सही कारण नहीं पता था, लेकिन यह स्पष्ट था कि प्रोफेसर टैंग इस प्रश्न को हल करने की योजना नहीं बना रहे थे। प्रदर्शन करने के लिए प्रोफेसर टैंग इत्मीनान से उसकी ओर देख रहे थे। वह अगले सेमेस्टर में थीसिस को सफलतापूर्वक जमा करने की अपनी पॉसिबिलिटियों को खराब नहीं कर सका।
एक आश्वस्त मुस्कान के साथ राहुल हाथ में चाक लेकर ब्लैकबोर्ड की ओर चल पड़ा। प्रोफेसर टैंग की भौहें तन गईं क्योंकि उन्होंने सोचा कि ऐसा कोई रास्ता नहीं है जिससे यह छोटा बच्चा कदमों को पूरा कर सके। कोई रास्ता नहीं है, निश्चित रूप से कोई रास्ता नहीं। भले ही उसने प्रूफ के अधिकांश चरणों को पहले ही लिख लिया है, प्रूफ के अंतिम कुछ चरण कुछ ऐसे नहीं थे जो एक नया स्टूडेंट कर सकता था। यहाँ तक उनके मास्टर के स्टूडेंट को भी इसे समझने से पहले कई बार इन चरणों से गुजरना होगा। लेकिन यह आदमी, जब वह सुन रहा था तब उसने नोट्स भी नहीं लिखे थे। टाइम धीरे धीरे बीतता गया। इंग होने की प्रारंभिक अवस्था से प्रोफेसर टैंग की भावना जल्द ही सदमे में बदल गई, इससे पहले कि यह अंत में अनुमोदन की भावना बन गई। उसके सभी संदेह वसंत में बर्फ की तरह थे। सूरज की रोशनी पड़ते ही यह पिघल गया। राहुल ने ब्लैकबोर्ड पर आखिरी प्रतीक लिखने के बाद प्रोफेसर टैंग को पीछे मुड़कर देखा। प्रोफेसर टैंग ने स्वीकृति में अपना सिर हिलाया और कहा, बुरा नहीं है, अच्छा लिखा है। पिछले कुछ चरण उनके तरीके से थोड़े अलग थे। यह थोड़ा अधिक बोझिल है लेकिन फिर भी काफी परिष्कृत है। इससे पता चलता है कि राहुल ने न केवल अपनी कही हुई बात को समझा, बल्कि उसमें अपनी विचार प्रक्रिया को भी शामिल किया। यह क्षमता बहुत कीमती है। यह पता चला कि उसने गलत फैसला किया था। यह अभी भी शिक्षक की मदद के लिए धन्यवाद है। अगर मैं इसे अपने आप करता हूं तो इस कदम से पहले इसे हल करने का कोई तरीका नहीं है। राहुल ने माफी मांगते हुए मुस्कुराया। उन्होंने इस हिस्से के बारे में झूठ नहीं बोला। सिस्टम द्वारा गणना किए गए चरणों में बहुत सारे ए इक्वल्स बी प्रमाण थे। यह सा सी एच एच में स्पष्ट नहीं करता है कि ए बराबर बी के बराबर क्यों है। उन्होंने प्रोफेसर टैंग से प्रमाण के सटीक एक्सप्लेनेशन के लिए कहा। मेरे साथ विनम्र होने की जरूरत नहीं है। मैं आपका स्किल लेवल देख सकता हूं, प्रोफेसर टैंग ने कहा। उसने वैक्यूम फ्लास्क का ढक्कन बंद कर दिया और पूछता रहा, आप किस क्लासरूम में हैं? क्लासरूम एक, प्रथम ईयर। राहुल। राहुल ने ईमानदारी से उत्तर दिया। राहुल, प्रोफेसर टैंग ने इसे कई बार दोहराया जैसे कि वह इस नाम को याद करने की कोशिश कर रहे हो। पता चला कि इस स्टूडेंट का नाम राहुल है। चेन युशान कोने में बैठ गया। वह चुपके से सुन रही थी और सिर हिला रही है। अचानक उसे लगा कि कुछ गड़बड़ है और उसे तुरंत इसका एहसास हुआ। प्रथम प्रथम ईयर। चेन युशान को याद आया कि उसने उसे सीनियर कहा था तो वह शर्मा गई। उसका पूरा बॉडी एक शुतुरमुर्ग की तरह था क्योंकि उसने मेज पर अपना सिर टिका दिया है। चेन युशान अकेला व्यक्ति नहीं था जो शौक है। आगे की कतार में बैठी कुछ सीनियर स्टूडेंट ने भी इस जूनियर स्टूडेंट को गौर से देखा। उनके दिल मेमनों के झुंड की तरह दौड़ रहे थे। इन दिनों फ्रेशमैन कितने स्मार्ट हैं। हम कैसे प्रतिस्पर्धा करने वाले हैं? जल्द ही परीक्षा होने वाली है, है ना? आपका संशोधन कैसा चल रहा है? मैंने रिवीजन लगभग पूरा कर लिया है। मैं बस कुछ और पढ़ना चाहता हूँ, राहुल ने मजबूर मुस्कान के साथ कहा। आह, यह परीक्षा देना तुम्हारे जैसे किसी के लिए थोड़ा अपमानित है, तांग जीवेई ने कहा। एक मुस्कान के साथ उन्होंने मजाक में पूछा, कैसे हो अगर मैं विशेष रूप से आपके लिए एक परीक्षा बनाऊं? कृपया नहीं, मैं मर जाऊंगा, राहुल ने मजाक में जवाब दिया। क्या एक परीक्षण आपको कैसे मार सकता है? मुझे बिलीव नहीं होता, तांग जीवेई ने कहा। उसने अनुमोदन में सिर हिलाने से पहले राहुल का मूल्यांकन किया और कहा, बुरा नहीं है, बिल्कुल भी बुरा नहीं है। मैंने शायद ही कभी स्टूडेंट की तारीफ की हो। अगर आप पहले ये में नहीं होते तो मैं अकादमिक कार्यालय से बात करना चाहता था और शोध करने के लिए आपको अपने विंग में ले जाना चाहता है।
गुरुजी, आपने मेरे बारे में बहुत अधिक बातें की। मुझे अभी बहुत कुछ सीखना है। अगर मैं सा सी एच एच में तुम्हारे साथ शोध करता तो मैं तुम्हें नीचे खींच लेता, राहुल ने उत्तर दिया। वह जानता था कि प्रोफेसर टैंग मज़ाक कर रहे थे, इसलिए वह अपने उत्तर में विनम्र है। टैंग जीवेई ने उसकी आलोचना की, रुको, मुझे वह सब विनम्र सामान मत दो। शिक्षाविदों में लोगों को शिक्षाविदों पर ध्यान केंद्रित करना होगा। लोगों को वह नकली शिष्टता न दें। हालाँकि उन्हें कोई संदेह नहीं था कि उनकी आलोचना की जा रही है, राहुल जानता था कि प्रोफेसर टैंग नाराज़ नहीं थे। प्रोफेसर टैंग उसे इस तरह पढ़ा रहे थे जैसे वह उसका अपना स्टूडेंट हो। जब इस बूढ़े को गुस्सा आता तो वह ज़रूर मुस्कुरा देता। उदाहरण के लिए, जब वह पहले ब्लैकबोर्ड पर लिख रहा था और उसने सोचा कि राहुल यह जानने का नाटक कर रहा है कि क्या हो रहा है तो उसे बहुत गुस्सा आया होगा। शिक्षक, तुम ठीक कह रहे हो। मैं समझता हूँ, राहुल की ईमानदार एक्सप्रेशन को देखकर तांग जीवेई ने अपने स्वर को शांत किया और सिर हिलाया। उन्होंने कहना कंटिन्यू रखा, यह अच्छा है कि आपकी मैथमेटिक्स में रुचि है। मुझे आशा है कि आप इस रुचि को बनाए रखना कंटिन्यू रख सकते हैं। साथ ही, आपके एरिया का चयन अच्छा है। भले ही यह एक लोकप्रिय एरिया नहीं है, यह एक ऐसा एरिया है जिसमें कोई भी आसानी से सफल हो सकता है। अगर आपके पास अच्छे विचार हैं तो इसके लिए जाने से न डरें। अगर आप कुछ भागों को नहीं समझते हैं तो बस पढ़ें या पूछें। इस तरह अकादमिक बनाया गया है। कौन जानता है, आप कुछ ऐसा लेकर आ सकते हैं जिसके बारे में पहले किसी ने नहीं सोचा हो। प्रोफेसर टैंग कंटिन्यू रखने से पहले एक पल के लिए रुके। मुंबई हाई स्कूल का मैथमेटिक्स डिपार्टमेंट बहुत मज़बूत नहीं है, लेकिन हमारा भौतिकी डिपार्टमेंट बहुत अच्छा है। फूरियर परिवर्तन का यूज़ स्पेक्ट्रम एनालाइज, डेटा संपीड़न और ऑर्थोगोनल फ्रीक्वेंसी डिवीज़न में किया जाता है और इसके अनुप्रयोग काफ़ी व्यापक है। अगर आप इस एरिया में विशेषज्ञ बन जाते हैं तो मुझे बिलीव है कि जब आप अपने चौथे ईयर में होंगे तो अगले दरवाजे से भौतिकी के प्रोफेसर निश्चित रूप से आपको चाहेंगे। प्रोफेसर टैंग हंसे और कंटिन्यू रखा, अधिक स्टडी करें, अधिक पढ़ें, अधिक अभ्यास करें, अधिक शोध करें। मैं शेखी बघारना बंद कर दूँगा। जाओ और इसके बारे में खुद सोचो। मैं आपका टाइम बर्बाद करना बंद कर दूँगा। धन्यवाद प्रोफेसर, मैं निश्चित रूप से आपके दिल की गहराइयों से निकले इन शब्दों को याद रखूँगा, राहुल ने ईमानदारी से उत्तर दिया। मुझे वह नकली विनम्रता मत दो। क्या मैंने अभी आपको यह नहीं बताया? बस thanks बोलें, फिर चले। क्या मुझे आपको भेजने की ज़रूरत है? तांग जीवेई हंसा। राहुल मुस्कुराया। दरवाजे से बाहर निकलने से पहले उसने ड्राफ्ट पेपर और पेन लिया। उसने अपने पीछे का दरवाज़ा भी बंद कर लिया। टैंग जीवेई ने ब्लैकबोर्ड पर पीछे मुड़कर देखा और एक सांस छोड़ी। इससे उनके हृदय को गहरा आघात लगा। कोई शौक नहीं कि मुंबई छह राजवंशों की प्रा इंडिया राजधानी और शौकिंग लोगों के जन्म प्लेस में से एक है। इस ड्रैगन की नब्ज पर खड़े मुंबई हाई स्कूल के साथ यह सा सी एच एच में टैलेंटेड लोगों का उत्पादन करेगा। स्नातक के स्टूडेंट में हड़कंप मच गया। उन्होंने ब्लैकबोर्ड पर चकाचौंध करने वाले समीकरणों को देखा। जब उन्होंने पीछे मुड़कर अपनी स्वयं की अभ्यास पुस्तिका को देखा तो उन्हें अपर्याप्तता का और असर हुआ। क्या मैंने भी हाई स्कूल में स्टडी किया है? चैप्टर टेन, मेरी दो गर्लफ्रेंड है। Translator Raj studio, creator Raj studio, अनुवाद।
कमरा 201 पुरुष हॉस्टल के कमरे। लियो रूई रोशनी के नीचे अभ्यास प्रश्न कर रहे थे जब उन्होंने अचानक अपनी कलम रोकी और कमरे के दरवाजे की ओर देखा। उसने लापरवाही से पूछा, जो अभी तक वापस क्यों नहीं आया? हुआंग गुआगमिंग बी लेवल पर बैठे सोल हंट खेल रहे थे। उसने अपना सिर भी नहीं उठाया और जवाब दिया, मुझे नहीं पता। आप लड़के की इतनी परवाह क्यों करते हैं? क्या आप समलैंगिक हैं या कुछ और? घिनौना। निर्णय लेना, मैं तुम्हारी गांड को हरा दूँगा। लियो रुई ने शपथ ली। उसने सीढ़ी को पकड़ लिया और बी लेवल को इस हद तक हिलाना शुरू कर दिया कि हुआंग गुआंगमिंग को अपना फ़ोन भी स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं दे रहा है। उसने जल्दी से रेल पकड़ ली और दया से चिल्लाया, भाई लियू, भाई लियू, मैं गलत है, मैं गलत था। हिलाना बंद करो, मैं मरने वाला हूँ। आह। सच में, उसके मरने का कोई उपाय नहीं है। बेड फ्रेम जुड़ा हुआ है, कैबिनेट में इसके एबल नमे ढेर सारी किताबें और कपड़े भी थे। भले ही लियू रुई ने अपने पूरे बॉडी के वज़न को सीढ़ी पर फेंक दिया हो, फिर भी वह विशाल आयताकार वस्तु पर पलट नहीं सकते थे। ये दो शोर करने वाले लोग पहले से ही रूम 201 के लिए आदर्श बन गए थे। She Shang अंग्रेज़ी पढ़ रहे थे जब उन्होंने अचानक अपना सिर उठाया और ठंडेपन से कहा, जिसके बारे में बोलते हुए जो हाल ही में अंशकालिक काम नहीं कर रहा है। उन्होंने रात में लीग खेलना भी बंद कर दिया और वह अपना सारा टाइम लाइब्रेरी में बिताते हैं। शायद शायद, लियो रुई के कान खड़े हो गए। शायद वह डेटिंग कर रहा है, She Shang ने अनिश्चितता के लहजे में कहा। लियो रुई, हुआंग गुआगमिंग, हाँ, तुम लोग बात क्यों नहीं कर रहे हो? She Shang ने शर्मिंदगी से कहा जब उसने महसूस किया कि कमरा शांत है। She Shang को देखने से पहले लियो रुई और हुआंग गुआगमिंग ने एक दूसरे को देखा। गंभीर स्वर में लियो रुई ने कहा, तुम पागल हो। एफ़ सी के मुझे मुझे फिर से पागल कहो और देखो क्या होता है। हुआंग गुआगमिंग ने गंभीरता से कहा, तुम पागल हो। हम मैथमेटिक्स के प्रमुख हैं। यह तर्क बहुत सटीक है। She Shang का गला रुंध गया और वह अवाक रह गया। उसके गालों से आँसू लगभग सिस्टर लगे। मुंबई हाई स्कूल में मैथमेटिक्स डिपार्टमेंट में गर्लफ्रेंड के साथ एकल बनाम लड़के का अनुपात पहले प्लेस पर है। अन्य मात्रात्मक डिपार्टमेंट को अभी भी एक हॉट लड़की मिल सकती है, लेकिन उनके लिए अगर वे एक हॉट लड़की ढूंढना चाहते हैं तो उन्हें किसी लड़के को क्रॉस ड्रेस के लिए राजी करना होगा। जहाँ तक वर्गों के लोगों की बात है, अगर उन्होंने उन्हें बताया कि वे मैथमेटिक्स में प्रमुख हैं, तो उनकी पहली प्रतिक्रिया है, ओह, आप उस अकेले दस्ते का हिस्सा हैं, कभी कोई प्रेमिका थी, कभी नहीं है अधिकार। आमतौर पर लड़कियाँ ऐसे लड़कों को नापसंद करती हैं जो रोमांटिक न हो। साथ ही मिलना बहुत दुर्लभ है।
नहीं तो मेरे जैसा लंबा, सुंदर, बास्केटबॉल खेलने वाला और रुकावा काइड लेवल का लड़का अभी भी अकेला क्यों होगा?
आह, सच क्रूर है। She Shang ने आकाश की ओर देखा। इस टाइम राहुल अपने हॉस्टल में वापस आ गया। दरवाज़ा खोलते ही वह हंस पड़ा। क्या बात कर रहे थे तुम लोग? मैं आप लोगों को दालान के पार से चिल्लाते हुए सुन सकता है, जाओ और अपने लिए एक प्रेमिका ढूंढो। अगर आप नहीं करते हैं तो बहुत देर हो जाएगी। हुआंग गुआगमिंग का चेहरा गंभीर था और उसने कहा, झो, मुझे आपसे एक बहुत ही गंभीर सवाल पूछना है। ईमानदारी से जवाब दें। क्या? She Shang ने गंभीरता से पूछा, क्या आपकी कोई गर्लफ्रेंड है?
राहुल ने अधीरता से कहा हाँ ज़रूर। मेरा पास दो हैं। ईर्ष्या, क्या आप चाहते हैं कि मैं उन्हें आपको उधार दूँ? एफ़ सी के बंद, तीन लोगों की प्रतिक्रिया है। राहुल रुक गया। वह उनकी एकता से शौक है उसे अचानक कुछ एहसास हुआ और उसने हँसते हुए कहा, क्या तुम लोग सोच रहे हो? मैं दो पॉइंट की समग्र संख्या के बारे में बात कर रहा है, मैंने उस पर नोट्स लिखे। बेझिझक उन्हें पढ़ें, बस इसे वापस देना याद रखें। ओह, कमरा फिर खामोश हो गया। सुबह, राहुल नियमित रूप से सुबह उठता है और उसने अपने दांत ब्रश किए, अपना चेहरा धोया और अपने लैपटॉप के साथ कैफेटेरिया की ओर चल पड़ा। कैफेटेरिया व्यापार के लिए अभी खुला ही था और इसलिए हॉल काफ़ी खाली है। जब राहुल अंदर आया तो वह मीलों दूर से स्वादिष्ट ताजे उबले बंस को सूंघ सकता है। मैडम, क्या मेरे पास ले जाने के लिए तीन स्टीम्ड बन और एक कप सोया मिल्क हो सकता है? ठीक, नौजवान, तुम इतनी जल्दी उठ गए। मैं तुम्हारे लिए एक बड़ा बन चुनूँगा। धन्यवाद मैडम, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था कि यह एक क्लासमेट, शिक्षक या अजनबी है। राहुल हमेशा बहुत विनम्र है। उनके डैड ने उन्हें लोगों के साथ अच्छा बिहेव करना सिखाया क्योंकि उन्हें छड़ी का छोटा अंत कभी नहीं मिलेगा। बेशक कुछ भी इतना निरपेक्ष नहीं है। उनके डैड ने कई तक धातु के कारखाने में काम किया और उन्हें बहुत बिहेव सहना पड़ा। दूसरी ओर, भले ही राहुल को अपने डैड द्वारा सिखाए गए सबक याद थे, फिर भी वह खुद को नियंत्रित नहीं कर पाता था और कभी कभार कसम खा लेता है। एक बार बंस पैक हो जाने के बाद राहुल ने अपना भोजन कार्ड निकाला और उसे मशीन के खिलाफ दबा दिया। एक सेकंड बाद उसे शर्मिंदगी महसूस हुई। कार्ड अस्वीकृत किया गया। कैफेटेरिया की महिला ने देखा कि राहुल कितना शर्मिंदा था और उसने विनम्रता से कहने से पहले हँसते हुए कहा, कोई बात नहीं, कैश ठीक है, मैं तुम्हें छुट्टे दे सकता हूँ। राहुल ने उसकी जेबों में तलाशी ली और अपना बटुआ निकाल लिया। उसे और भी शर्मिंदगी महसूस हुई। उसका बटुआ खाली था और उसमें केवल एक बैंक कार्ड है अपने शाओमी फ़ोन के लिए। उन्होंने इसे अपने हॉस्टल के कमरे में वापस चार्ज करना छोड़ दिया। वह पेमेंट के लिए क्यूआर कोड भी स्कैन नहीं कर सका। यह कैफेटेरिया शायद बैंक कार्ड एक्सेप्ट नहीं करता है, है ना? प्रणाली, आइए थोड़ी बातचीत करते हैं। क्या मैं पैसे के लिए सामान्य बिंदुओं का आदान प्रदान कर सकता हूँ? राहुल ने अपने दिल में कहा। जब सिस्टम ने जवाब नहीं दिया तो वह पछताए। इस टाइम गड़गड़ाहट की तरह कार्ड मशीन बज उठी। राहुल ने तुरंत उसके पीछे देखा और एक लड़की को बैंक्स के साथ देखा। वह वहीं खड़ी रही और अपना भोजन कार्ड लहराते हुए उसकी ओर मुस्कराते हुए देखा। अरे, सुबह सुबह, राहुल ने सिर हिलाया। वह स्तब्ध रह गया। यह व्यक्ति, यह कौन है? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? तुम मुझे पहचानते भी नहीं। चेन युशान ने कहा क्योंकि उसे तुरंत पता चल गया था कि राहुल ने उसे नहीं पहचाना। उसके होंठ गुस्से से कांप उठे। ओह, सॉरी, धन्यवाद। कैसा रहेगा अगर मैं आपको पेमेंट करने के लिए आपका वीचैट जोड़ दूँ? यह ठीक है, यह केवल दो डॉलर पचास है। मैं इतना सस्ता नहीं हूँ। साथ ही हमने पहले ही एक दूसरे का वीचैट जोड़ लिया है, चेन युशान ने अपने बालों को लहराते हुए और मुस्कराते हुए कहा। उसने अपना दाहिना हाथ बढ़ाया और कहा, मुझे अपना परिचय देने दो। मेरा नाम चेन युशान है। मैं बिजनेस स्कूल में हूँ। छोटे भाई, आप मुझे बड़ी सिस्टर कह सकते हैं। राहुल को नहीं पता था कि उसने भाई पर जोर क्यों दिया या उसने इसके सामने थोड़ा क्यों जोड़ा। उसे नहीं पता था कि वह कैसे जानती है कि वह छोटा है। हालाँकि अपने वीचैट को जोड़ने के बारे में उसकी बात सुनने के बाद उसे अचानक याद आया कि वह कौन है।
बस क्या, उसका रूप बहुत बदल गया। उसने डेनिम शॉर्ट्स और एक जोड़ी सैंडल पहन रखी है, उसे नहीं पता था कि उसे उसकी सेक्सी लंबी टांगों को घूरना चाहिए या नहीं। उसके पास एक छोटी व्हाइट टी शर्ट थी जिसमें बहुत ही ध्यान देने योग्य वक्र थे। उसके चेहरे पर थोड़ा मेकअप था और उसने चमकीले लाल रंग का लिप ग्लॉस पहना हुआ है। सबसे विशेष रूप से गोल चश्मे का जोड़ा निकला। शायद उसने कॉन्टैक्ट लेंस पहने हुए थे। चेन यूशान ने देखा कि राहुल अवाक था और वह चुपके से खुश है। उसकी रूममेट ने उसे एक मेकओवर देने के लिए घसीटा, जिसने उसे कुछ हद तक नाराज़ कर दिया। हालाँकि अभी उसे लगा कि कोशिश इसके लायक है। बेशक, उसका बॉडी स्वाभाविक रूप से आकर्षक है, वह बस परवाह न करने की आदी है। एक सामान्य व्यक्ति को कोशिश करने पर भी आधा परिणाम नहीं मिलेगा। क्या, छोटा भाई? चेन यूशान ने अपने लंबे बालों को लहराया, अपना मुँह थपथपाया और राहुल पर शरारत से हंसा। उसकी आँखों ने इशारा किया, क्या तुम कुछ नहीं कहने जा रहे हो? राहुल एक सेकंड के लिए रुका और चेन यूशान को देखा। उसने सोचा कि क्या उसे बोलना चाहिए। अंत में उसने अपनी दया के आगे घुटने टेक दिए और धीरे से कहा, पुस्तकालय में एयर कंडीशनिंग बहुत ठंडी है। तुम इसे पहनकर ठंडक महसूस करोगे। चेन यूशान को उसकी प्रतिक्रिया का अनुमान लगाने में बेवकूफ़ी महसूस हुई। राहुल ने तीन बंस में से एक खाया, बाकी को एक प्लास्टिक बैग में रखा और उन्हें अपने बैग में भर लिया। चेन यूशान नूडल्स खा रहा है, उसने उसकी तरफ़ देखा और ज़्यादा कुछ नहीं बोली। उसने केवल यह सोचा कि यह सम्मान इंग है कि उसने भोजन बर्बाद नहीं किया। इस जोड़े ने उसी टाइम भोजन समाप्त किया और पुस्तकालय की ओर चलने लगे। उसी पुरानी जगह पर राहुल के बगल में चेन यूशान बैठा है, उसने अपनी अभ्यास पुस्तिका निकाली और उसे पढ़ने लगी। मेकओवर केवल बदलाव का अनुभव करने और अपने रूममेट को संतुष्ट करने के लिए है, इससे उसकी पढ़ाई की स्पीड बिल्कुल भी नहीं बदली। दूसरी ओर राहुल ने अपना लैपटॉप निकाला और अपनी थीसिस को संपादित करना शुरू कर दिया। प्रोफेसर टैंग ने कल उन्हें जो गणना पद्धति दिखाई, वह उनकी थीसिस के डेवलपमेंट के लिए महत्वपूर्ण है। अपने दिमाग में ताज़ा स्मरे हुए के साथ उन्होंने लिखने के लिए थीसिस के सबसे महत्वपूर्ण भागों को चुनने का फैसला किया। उसके बाद पता लगाने के लिए केवल तीन हार्ड खंड बचे थे। अगर वह अपने आप को आगे बढ़ाता तो वह महीने के अंत तक थीसिस को पूरा करने का कोशिश कर सकता था। साइंस पत्रिका की समीक्षा प्रक्रिया बहुत स्लो थी और इसमें अक्सर तीन महीने तक लग जाते थे। एएमसी जैसी घटिया पत्रिका के लिए भी यह अभी भी स्लो है, वह अपने मिशन को पूरा करने के लिए आधा साल नहीं लेना चाहता है। टाइम जल्दी से उड़ गया और दोपहर हो चुकी है। चेन यूशान ने पूरी सुबह अभ्यास प्रश्न करने में बिताई जब उसने राहुल को देखा और उसकी बांह पर हल्के से थपथपाया। छोटा भाई, छोटा भाई, कैसा रहेगा अगर हम एक साथ लंच करें? उसे छोटा भाई कहने की उसे लगभग ऐसी लत लग गई थी कि उसने दो बार कहा भी। राहुल हिचकिचाया और अपना सिर हिलाया, मैं अच्छा हूँ, मैं इतना भूखा नहीं हूँ, तुम पहले जाओ। आज रविवार था और भोजन कार्ड टॉप अप सेवा बंद है। उल्लेख नहीं करने के लिए उसने अपना फोन अपने डॉम में छोड़ दिया। वह उसे फिर से उसका इलाज कैसे करने दे सकता है? क्या आपको यकीन है? मैं तुम्हारा इलाज करूँगा, चेन यूशान ने कहा। कैफेटेरिया के बारबेक्यू मीट के बारे में सोचते हुए राहुल के मुँह से लार टपक रही है।
अंत में भोजन का मोह तर्क पर हावी हो गया। उसने क्षमा मांगते हुए कहा, ओह, फिर चलते हैं। मैं अगली बार तुम्हारा इलाज करूँगा। वैसे भी उसके बंस पहले से ही ठंडे थे। अगर वह इसे रात के खाने के लिए रखेंगे तो इसका स्वाद वही होगा। आह, मुझे याद होगा कि तुमने क्या कहा। तो हम चलते हैं। अगर हम जल्दी नहीं करेंगे तो बहुत भीड़ हो जाएगी, चेन युशान ने कहा। वह खड़ी हुई, मुड़ी और आत्मा बिलीव महसूस किया। अगर आपका आईक्यू हाई है तो कौन परवाह करता है? आप अभी भी मेरे सुंदर देवी रूपी रूप के नीचे दबे हुए हैं। इस बीच राहुल उसके बगल में चल रहा था और उसकी संतुष्टि से बेखबर है। ऐसा इसलिए था क्योंकि वह एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न पर बहस कर रहे थे। क्या मुझे जीरे के स्वाद वाला मीट खाना चाहिए या काली मिर्च के स्वाद वाला मीट?